Midjourney artificial intelligence course series का ये दूसरा कोर्स है। दोस्तों, जैसे कि हमने आपसे वादा कर रखा है कि हम आपको most popular 10 most powerful AI tools के ऊपर कोर्सेज लाते रहेंगे, तो आज ये दूसरा कोर्स लाए हैं midjourney के ऊपर, जैसे चैट जीपीटी है, ठीक है, बट वो टेक्स्ट बेस्ड है। मगर दोस्तों midjourney is a kind of generative AI. ये इमेज क्रिएटिव्स जिसको हम बोलते हैं, इसके ऊपर टूल है, इसके लिए जाना जाता है वर्ल्ड वाइड और बहुत तेजी से पॉपुलर होता जा रहा है। दोस्तों midjourney अगर आपको इस टूल को यूज करना सीखना है, इसके थ्रू पैसे बनाने हैं, तो ये पूरा कोर्स आपको सीखना चाहिए। प्रैक्टिकल है, फ्री है, सबके लिए है। दोस्तों आज हम जानेंगे इस कोर्स के अंदर कि midjourney कंपनी क्या है, कैसे काम करती है, साथ के साथ आप कैसे प्रैक्टिकली midjourney को यूज कर सकते हो, कैसे उसके अंदर सही प्रॉम्प्ट्स का यूज करके अमेजिंग रिजल्ट्स लेकर आ सकते हो, सब प्रैक्टिकल है। साथ के साथ बेनिफिट्स क्या हैं इस एआई टूल के और अलग-अलग तरीके इससे पैसा बनाने के, सब कुछ आप जानोगे। उससे पहले दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन दबा दीजिए ताकि कोई भी इंपॉर्टेंट कोर्स एआई से रिलेटेड हो या हमारे चैनल पे other technologies, digital marketing skills से रिलेटेड लगातार कोर्सेज आते रहते हैं, कोई भी मिस ना हो। साथ के साथ अगर आप हमारी लाइव वर्कशॉप्स ज्वाइन करना चाहते हैं जिसके अंदर लाइव आप हमारे संग एआई और डिजिटल मार्केटिंग, परफॉर्मेंस मार्केटिंग के कोर्सेज सीखना चाहते हैं, तो उसके लिए भी डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, नंबर दिया हुआ है, आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं। तो देर ना करते हुए दोस्तों एक और एआई पावरफुल टूल midjourney को अच्छे से सीखते हैं, आइए चलते हैं। अब दोस्तों सबसे पहले जानते हैं व्हाट is midjourney. ठीक है दोस्तों, midjourney एक इंडिपेंडेंट रिसर्च लैब है, मतलब एक कह सकते हैं एक स्टार्टअप टाइप कंपनी है, एक स्मॉल कंपनी है जिसके अंदर सिर्फ 11 फुल टाइम स्टाफ काम करते हैं और इनक्रेडिबल टीम है इनके पास कुछ एडवाइजर्स की जो इनकी कंपनी में as a adviser role play करते हैं। तो midjourney बेसिकली एक लैब है जो हमारी थॉट्स और हम हमारी जो इमेजिनेशन है उसको एक रूप देती है। मतलब मान लीजिए अगर आपको सोशल मीडिया के लिए पोस्ट डिजाइन करनी है, ठीक है, और आप सोच रहे हैं कि आ, मेरे को कुछ मतलब नेचर दिखानी है और नेचर के अंदर एक बहुत ही सैड बुजुर्ग आदमी दिखाना है, तो आप अगर midjourney टूल को बताओगे प्रॉम्प्ट के जरिए, ठीक है, कि आप ऐसा कुछ चाहते हो, तो आपके लिए ये सेकंड्स के अंदर अमेजिंग क्रिएटिव्स बना के दे देगा।
और दोस्तों अभी मैं आपको दिखाऊंगा किस लेवल तक की क्रिएटिविटी की जा सकती है इस टूल के थ्रू, और उसके बाद कैसे आप पैसे कमाते हैं, ठीक है, इससे कितना पैसा बना सकते हो, कैसे पैसे बना सकते हो, सब बताऊंगा। साथ के साथ थ्योरेटिकल नहीं, because हम सिर्फ बताते नहीं हैं, साथ के साथ आप पूरा प्रैक्टिकल सीखोगे इस टूल को यूज करना, प्रैक्टिकल। तो दोस्तों अब यहां पर देख सकते हैं कि midjourney एक जनरेटिव एआई, एक जनरेटिव एआई का एग्जांपल है जो टूल है, ठीक है, जो हमारी नेचुरल लैंग्वेज को, जो मैंने अभी आपको बोला, जो हम प्रॉम्प्ट्स, एक्चुअल में जो हम हमारी भाषा है, जो हम बता रहे हैं उस मशीन को, वो प्रॉम्प्ट्स बोला जाता है, ठीक है। हम जो उसको प्रॉम्प्ट देंगे, मतलब जो उसको हम निर्देश दे रहे हैं, बता रहे हैं, उसको वो इमेजेस के अंदर कन्वर्ट करता है। और यहाँ पर आज की डेट में बहुत सारी जगहों पे इसका यूज़ करा जा रहा है। इससे पैसा तो लोग चौगुना दस गुना कमा ही रहे हैं, बट साथ के साथ इतना टाइम बचा रहे हैं। जो पर्सन एक दिन के अंदर फॉर एन एग्जांपल दो तीन क्रिएटिव बना पाता था, आज वो उससे ज़्यादा बेटर क्रिएटिव डिज़ाइंस अपने बिजनेस या जॉब या फ्रीलांसिंग के लिए बना लेता है और उसको इससे ज़्यादा कमाई भी हो रही है, टाइम भी बच रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर ये पूरा का पूरा जो टूल है ये मशीन लर्निंग बेस्ड है, ठीक है, इमेज जनरेट करता है और ये बिगेस्ट नेम है। ये वन, अगर हम इमेजेस से रिलेटेड एआई टूल के बारे में बात करें, it is one of the biggest name Midjourney world wide आज के डेट में बहुत पॉपुलर है। जैसे कि डेल ई और स्टेबल डिफ्यूजन, ये दो और एआई टूल्स हैं जो इमेज जनरेट करते हैं। बट जो midjourney है ये बहुत ही जल्दी और बहुत ही तेजी से पॉपुलर होता जा रहा है, because इसके जो रिजल्ट्स हैं, जो क्रिएटिव्स हैं, वो रियली अमेजिंग है। आइए पहले उनकी एक झलक देखते हैं। जैसे कि आप यहाँ देख सकते हैं दोस्तों, ये midjourney के द्वारा बनाया हुआ एक टी शर्ट है, एक जो आप टी शर्ट का डिजाइन देख रहे हैं, ठीक है। यहाँ पर ये जो आप असली जैसे लोग देख रहे हैं सब एआई जनरेटेड इमेजेस हैं। साथ के साथ यहाँ पर आप एक नेचुरल एक एरिया देख रहे हैं, प्लेस देख रहे हैं, ठीक है, घर वगैरह, ये सब एआई जनरेटेड है। ये जो आप राजकुमार सा लड़का देख रहे हैं ये भी एआई जनरेटेड इमेज है। और यहाँ पर जो आप मॉडर्न गर्ल देख रहे हैं ये भी एआई जनरेटेड इमेज है। अब AI generated, AI generated, modern art AI generated, ये देख रहे हैं आप एआई जनरेटेड। और जब हमें स्टॉक इमेजेस की बात करनी होती है, ठीक है, तो हम कोई इमेज लेते हैं कहीं से, फिर वहाँ पर क्या होता है, हम इमेजेस का यूज़ करते हैं, उसके अंदर काम करते हैं, उनको एडिट करते हैं, फिर फाइनली एक प्रोडक्ट बनता है। तो दोस्तों वो सब कुछ ये खुद ही करके दे देगा, ठीक है, स्टॉक इमेजेस भी इसके पास हैं, ठीक है। आप क्या इसको आदेश कर रहे हो, बता रहे हो, होता था ना बचपन में एक सीरियल देखते थे जिनी, ठीक है, हम जिनी को बताते थे कि जिनी मेरे को ये महल ऐसा चाहिए, वैसे आप इसको बताओ मेरे को एक महल चाहिए, वहाँ पर राजकुमार चाहिए, एक राजकुमारी चाहिए, ऐसी एक इमेज चाहिए। तो ये जो midjourney वाला जिनी है ये आपको वैसी एक इमेज क्रिएट करके दे देगा। जो आप सोचोगे उसको बस सही ढंग से ना बताना आना चाहिए, मतलब प्रॉम्प्ट सही होना चाहिए और रिजल्ट्स अमेजिंग। और प्रॉम्प्ट वही तो है, यही तो कोर्स तो वही है कि किस तरीके से इस टूल को यूज़ करना है, कैसे प्रॉम्प्ट इंजीनियरिंग, प्रॉम्प्ट्स का यूज़ करना है, वो सब चीज़ें आपको प्रैक्टिकल हम सिखाएंगे। दोस्तों क्वालिटी देखिए आप इमेजेस की, ठीक है, आप यहाँ पर देख सकते हैं, ये देख सकते हैं हर इंडस्ट्री से रिलेटेड, ठीक है। अब आप अपने बिजनेसेस के लिए इमेजेस का जनरेट कीजिए, चाहे आप अपने फ्रीलांसिंग के लिए क्रिएटिव डिजाइनिंग का आप इमेजेस का यूज़ कीजिए, चाहे जॉब में, कैसे भी आप इसका यूज़ कर सकते हैं। ग्राफिक डिजाइनर्स के लिए रामबाण है, वेबसाइट डिजाइनर्स के लिए रामबाण है, ठीक है, क्रिएटिव डिजाइनर्स के लिए ये बहुत ही पावरफुल टूल है। देखते हैं दोस्तों, मतलब पावर ऑफ क्रिएटिविटी। अब हम बात करते हैं दोस्तों एडवांटेजेस क्या हैं, फायदे क्या हैं इस टूल को यूज़ करने के। सबसे पहला, ये हाई क्वालिटी इमेज जनरेशन करता है, आपको क्वालिटी इमेज मिलेंगी, हाई क्वालिटी इमेजेस मिलेंगी। वर्चुअल रियलिटी, ये क्या है, मतलब जो हम सोच रहे हैं, जो हम उसको बता रहे हैं, ये वर्चुअल दुनिया में उसको क्रिएट करके हमें देता है। एडवर्टाइजिंग और मार्केटिंग में इस टूल का बहुत यूज हो रहा है आज की डेट में। फास्ट है, मोर एफिशिएंट है एज कंपेयर टू एक ह्यूमन, जितनी देर में आ, एक बहुत बढ़िया सी क्रिएटिव इमेज बनाएगा, उस तरीके का काम ही सेकंड्स के अंदर कर देता है। क्रिएटिव सोशल मीडिया कंटेंट बना सकते हो आप। मोर एक्यूरेट एंड कंसिस्टेंट, ज़्यादा कंसिस्टेंट, क्योंकि इंसान थक जाता है, उसको रिलैक्स चाहिए, बट ये मशीन है ट्वेंटी फोर इंटू सेवन, तीन सौ पैंसठ दिन ये आपके लिए कंटेंट क्रिएट करेगा कंसिस्टेंटली, ठीक है। मोर फ्लेक्सिबल एंड कस्टमाइजेबल, आप समझ रहे हैं कि अगर आप खुद एक ग्राफिक डिजाइनर हैं और आप अपना ग्राफिक डिजाइनिंग का बिजनेस करना चाहते हैं वर्ल्ड वाइड, तो आपको जो पहले टीम चाहिए थी दस लोगों की, आज आप दो लोगों को रख के और एआई टूल का यूज़ करके दस से भी ज़्यादा लोगों का काम करवा सकते हो, वो भी ज़्यादा बेहतर तरीके से। ये तो एक तरीका बता रहा हूँ पैसा कमाने का, अभी और बताऊंगा। More innovative and creative, cost effective. India में क्या आदत नहीं है टूल्स पे पैसा खर्च करने की, बट अब करना पड़ेगा, ठीक है। फ्री भी है, पेड भी है, प्रो वर्जन भी है, हर चीज़ मिल रही है, बट उससे हम कितना इंपॉर्टेंट ये नहीं है कि आप कितना पैसा लगा रहे हो, इंपॉर्टेंट ये है कि आप लगा के पैसा कितना बना रहे हो। दोस्तों easy to use, user friendly interface है, increase productivity and save time, ad free experience, ठीक है। आगे बढ़ते हैं।
आप दोस्तों जानते हैं कि किन किन तरीकों से आप इस टूल के थ्रू पैसा कमा सकते हैं, पैसा बना सकते हैं। अब दोस्तों सबसे इंपॉर्टेंट क्या है इसके अंदर कि पैसा बनाने के जो मैं आपको रास्ते बता रहा हूं ये मोस्ट पॉपुलर है, वरना आप हो सकता है जॉब कर रहे हो, कोई फ्रीलांसिंग कर रहा है, कोई अपना बिजनेस कर रहा है, कोई क्रिएटिव डिजाइनर है, कुछ है। जब आप इस टूल को इस कोर्स के बाद अच्छे से सीख लेंगे और उस पर प्रैक्टिस करेंगे तो आइडियाज़ तो आपको ये क्लिक करेंगे, बट इसके अलावा भी आप खुद अपने थॉट प्रोसेस से सोच सकते हो कि आप इन पावरफुल टूल्स जो अलग अलग एआई के टूल्स हम आप लोगों को सिखा रहे हैं, ठीक है। इवन हमारा एआई का कंप्लीट एक कोर्स आने वाला है, एडवांस कोर्स, ठीक है। चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन दबा दीजिए, मैं फिर कह रहा हूँ, ताकि वो आपसे कोर्स मिस ना हो, ठीक है। तो वो आप अच्छे से पूरा का पूरा नया कोर्स भी एक आने वाला है और ये टूल्स भी आप सीखिए। तो आप जानिए कि पहले कौन से पॉपुलर तरीके हैं और बाकी तरीके आप खुद भी ढूंढ सकते हो, आप खुद इतने स्मार्ट हो, इंटेलिजेंट हो। पहला है दोस्तों प्रिंट ऑन डिमांड सर्विस। जैसे मैंने आपको एक टी शर्ट दिखाई थी ऑक्टोपस वाली, ठीक है, वंडरफुल टी शर्ट। आज की डेट में प्रिंट ऑन डिमांड सर्विस की कितनी ज़्यादा मार्केट में ग्लोबली डिमांड है हम सबको पता है। साथ के साथ आप फ्रीलैंसिंग वर्क फाइवर और अपवर्क पे शुरू कर सकते हैं इसकी मदद से और अपनी इनकम को बढ़ा सकते हैं, ठीक है, क्वालिटी बेहतर कर सकते हैं। इससे आप अपना पोर्टफोलियो जनरेट कर सकते हैं, ठीक है। Self publishing, infographics and children books, उधर इसका बहुत, इससे पैसा बनाया जा सकता है। Participating in AI art contest, आपको पता है वर्ल्ड वाइड अब एआई के आर्ट कॉन्टेस्ट भी स्टार्ट हो चुके हैं, आप ऑनलाइन एक्सप्लोर कर सकते हैं, वहां पर कॉन्टेस्ट में भाग लेके पैसा बना सकते हैं। एजुकेशनल एंड आर्टिस्टिक सर्विसेज आप दे सकते हैं, स्टनिंग वेबसाइट डिजाइन्स बना सकते हैं। सेल योर आर्ट वर्क, आप आपका जो आर्ट वर्क है जो आप बना रहे हो उसको स्टॉक इमेजेस प्लेटफॉर्म्स जो अलग अलग हैं उनको आप ऑफर कर सकते हो, वो उसको खरीद सकते हैं। अब डिपेंड आप कितना अच्छा बना रहे हो, उनको कितना पसंद आ रहा है और आपकी क्या डील बन रही है। उसके अलावा क्रिएटिंग लोगो लोगोज एंड सेल, आज की डेट में हर साल लाखों स्टार्टअप स्टार्ट होते हैं दोस्तों। लोगो हर किसी को चाहिए और बेस्ट कॉस्ट पे चाहिए, तो यहाँ पर कॉस्ट भी कम आएगी, प्रॉफिट भी ज़्यादा होगा और लोगो सेलिंग का आप बिजनेस स्टार्ट कर सकते हो। साथ के साथ क्रिएटिंग वीडियो क्रिएशन, अब वीडियो क्रिएशन में बहुत मदद करता है बिकॉज वीडियोस एक मिक्स मतलब मल्टीमीडिया है, इसके अंदर ऑडियो, टेक्स्ट, इमेजेस, क्रिएटिव चाहिए होते हैं, तो अमेजिंग क्रिएटिव्स आप वीडियो क्रिएशन के लिए इससे ले सकते हो, ठीक है। टाइम बचेगा, ठीक है, और आपको ज़्यादा क्वालिटी आएगी आपकी वीडियो के अंदर।
क्रिएटिव थंबनेल्स, थंबनेल्स दोस्तों अगर एज अ Content Creator, चाहे यूट्यूब है, इंस्टा है, चाहे आपका कोई और प्लेटफॉर्म है, ब्लॉग्स हैं, थंबनेल अगर आप इसकी मदद से बनाओगे तो आप सोचिए कि जो आपके व्यूज़ हैं, सब्सक्राइबर्स हैं, कितनी तेज़ी से बढ़ सकते हैं अगर आप वाकई स्मार्टली इसका यूज़ करना जानते हैं तो। ठीक है, क्रिएट इवन थंबनेल बनाना आज की डेट में एक बिजनेस है। कितने फ्रीलांसर्स थंबनेल्स बनाते हैं और एक एक थंबनेल बनाने का वो मतलब इंडियन रुपीस में अगर मैं बात करूं पाँच सौ रुपये, हज़ार रुपये, पंद्रह सौ रुपये, ढाई हज़ार रुपये, तीन हज़ार रुपये, डिपेंड करता है वो किस लेवल का थंबनेल क्रिएटर है, उसका एक्सपीरियंस क्या है, क्वालिटी क्या है। और लोग देते हैं, डिपेंड है ना आप कितने बड़े यूट्यूबर के संग बात कर रहे हो, उनका काम कितना है, क्वांटिटी में है या क्वालिटी में है, ये सब उस पर मैटर करता है। अब दोस्तों इलेवेंथ है हमारा create NFT, non fungible token, art और डिजिटल एसेट्स। अब ये क्या होते हैं दोस्तों, भर भर के डिमांड है इसकी, अंधा पैसा कमा सकते हो आप इससे, ठीक है। अवतार्स, आज की डेट में हम अवतार्स देखते हैं, ठीक है, ये फिल्मों के लिए भी बनते हैं, ठीक है, शोज़ के लिए भी बनते हैं, ऐप्स के लिए भी बनते हैं। उसके अलावा मीम्स, ठीक है, जिफ, जी I F जिसको हम बोलते हैं, ठीक है, ये सब की कितनी डिमांड है, ठीक है। लोग मीम पेज बिजनेस चला रहे हैं आज की डेट में, मीम्स का कितना ज़्यादा यूज़ होता है, हर जगह आप इसका इस्तेमाल कर सकते हो, ठीक है, बहुत ही पावरफुल टूल है, ठीक है। और उसके अलावा जो भी आपका आर्ट वर्क है, ठीक है, आप अलग-अलग प्लेटफॉर्म जैसे कि इट्सी है, ठीक है, आप कैसे अपनी क्रिएटिविटी को इन जैसे प्लेटफॉर्म्स पे सेल करके लाखों रुपए कमा सकते हो। और एक बात और है, चैनल सब्सक्राइब कर लो, तुरंत कर लो, बेल आइकन दबा दो, क्योंकि मैं एक अमेजिंग ट्यूटोरियल लेकर आने वाला हूँ कैसे आप क्रिएटिव इमेज का यूज करके लाखों रुपए महीना कमा सकते हो, और उसके अंदर इट्सी का भी रोल होगा। इसलिए दोस्तों मिस मत करना उसको बिल्कुल भी, बहुत ही अमेजिंग प्रैक्टिकल तरीका है पैसा बनाने का। तो दोस्तों हम सिर्फ बताते नहीं, हम सिखाते भी हैं। midjourney का तो पूरा कोर्स लाए लाए हैं, बट इससे रिलेटेड और बहुत सारे टूल्स, एआई के कोर्सेज और प्रैक्टिकल तरीके कर करके दिखाने के, पैसा बनाने के भी आपको बता रहे हैं हम। तो दोस्तों अब जैसे कि आपने देखा कि इतने सारे तरीकों से अब आप पैसा बना सकते हो और बहुत सारे तरीके आपके दिमाग में खुद आ जाएंगे जब इस कोर्स को आप अच्छे से सीखोगे, इसलिए बिल्कुल भी मिस मत करना। अब पूरा प्रैक्टिकल हम आपको सिखाने जा रहे हैं, ए टू जेड सीखिएगा, अच्छे से सीखिएगा, प्रैक्टिकली इंप्लीमेंट कीजिएगा।
गाइस जैसा कि हमने midjourney के बारे में अब काफ़ी कुछ जान लिया है, किस तरीके से जो है midjourney वर्क करता है, midjourney के यूसेज क्या-क्या हो सकते हैं, काफ़ी चीज़ों के हमने ऊपर ऑलरेडी डिस्कस कर लिया है, राइट। अब डायरेक्टली जो है midjourney का अकाउंट क्रिएट करते हैं सो that कि हम आगे की चीज़ें प्रोसीड कर पाएँ कि किस तरीके से midjourney को यूज़ किया जाता है एंड midjourney में किस तरीके की जो है हमें प्रॉम्प्ट्स की ज़रूरत होती है और कैसे हम midjourney में एक्सपर्टीज़ हासिल कर सकते हैं और आगे चल के हम किस तरीके से जो है midjourney से एक रेगुलर इनकम जनरेट कर सकते हैं, राइट। तो सबसे पहला स्टेप तो यही है कि एक midjourney का अकाउंट हमें क्रिएट करना आना चाहिए, राइट। तो चलिए चलते हैं एक midjourney का अकाउंट क्रिएट करते हैं सबसे पहले। अब गाइस हम Google पर आ चुके हैं। मैं यहाँ पे जो है midjourney सेलेक्ट टाइप करता हूँ एंड जो है midjourney की वेबसाइट हम ओपन कर लेते हैं, ठीक है। जैसे ही मैंने midjourney लिखा, यहाँ पे सबसे टॉप पर midjourney की वेबसाइट आ चुकी है, www.midjourney.com, राइट। यहाँ पे एक चीज आपको ध्यान देने वाली बात है, मैं अगर midjourney के आपके सब्सक्रिप्शन प्लान्स आपको दिखाऊं यहाँ पे, तो midjourney पहले जो होता था आपको फ्री ऑफरिंग्स देता था, बेसिकली फ्री क्रेडिट्स आपको देता था, जिसमें आप जो है 10, 12, 15 डिजाइन्स जो है आप फ्री में जनरेट कर पाते थे। अब धीरे-धीरे जैसा कि midjourney के ऊपर काफ़ी ज़्यादा ट्रैफिक बढ़ चुका है, लोड भी काफ़ी ज़्यादा हो गया, सर्वर लोड, जिसकी वजह से जो है midjourney ने अब जो अपने प्लान है वो टोटली पेड कर दिए, राइट। जो स्टार्टिंग प्लान है वो दस डॉलर से स्टार्ट होता है, बेसिक प्लान, जिसमें आपको कुछ अराउंड फास्ट जीपीयू टाइम मिलता है अराउंड 3.3 आवर्स का मंथली बेसिस पे, ठीक है। इसके अलावा आप चाहें तो एक्स्ट्रा जीपीयू जो है, एक्स्ट्रा जीपीयू आवर भी जो है वो भी आप परचेज कर सकते हैं फोर डॉलर पर आवर पे, पर आवर के रेट पे। तो ये सारी चीज़ें यहाँ पे जीपीयू पावर बेसिकली आप जो फास्ट जनरेशन जो करता है हमारा midjourney, उसको यहाँ पे जीपीयू पावर कहा जाता है, क्योंकि जो भी ये जनरेशन करता है, ग्राफिक जनरेशन करता है, वो जीपीयू पावर के बेसिस पे होता है, राइट। तो यहाँ पे दस डॉलर से स्टार्टिंग है एंड मेगा प्लान जो है एक सौ बीस डॉलर का होता है, और अगर आप दस डॉलर वाले का ही अगर ईयरली प्लान लेंगे तो एट डॉलर वगैरह पड़ जाता है आपको। तो इस तरीके से ये पहले मैंने मेंशन कर दिया कि ये पहले फ्री हुआ करता था, अब फ्री नहीं है। हालांकि मैं आगे आने वाले वीडियोस के अंदर कुछ ऐसे आपको टूल्स बताऊंगा जो आपको फ्री में यूज़ करने देते हैं, ग्राफिक जनरेट करने देते हैं, तो ऐसे टूल्स भी मैं आपको बताऊंगा। You don't have to worry about that. But Midjourney की क्वालिटी को मैच करना थोड़ा सा मुश्किल है उन टूल्स के लिए, राइट। तो midjourney में थोड़ा सा जो क्वालिटी है आपको वो थोड़ा ज़्यादा मिलता है, तो उस चीज़ का जो है midjourney चार्ज भी कर रहा है, राइट। सो अब ये चीज़ आपको समझ गया कि midjourney का जो है सारे प्लान्स जो है पेड है। नाउ दूसरी चीज़ आपको समझने वाली बात ये है कि midjourney जो है उनका एक अलग से इंडिविजुअल प्लेटफॉर्म नहीं है। जैसे हमने चैट जीपीटी का देखा था, राइट। चैट जीपीटी हम खोलते हैं तो chat dot open A I dot com पे खुलता है इस तरीके से, राइट। एक अलग ही उनका इंटरफेस है, अलग ही एक पूरा प्लेटफॉर्म है। बट midjourney जो है वो चलता है डिस्कॉर्ड सर्वर के ऊपर, राइट। डिस्कॉर्ड अगर आपने सुना नहीं हो तो एक तरीके से social media kind of thing है जहाँ पे लोग जो है कम्युनिकेशन करते हैं। जैसे आपने स्काइप देखा होगा, WhatsApp देखा होगा, उस तरीके से लोग कम्युनिकेशन के लिए डिस्कॉर्ड को भी यूज करते हैं, राइट। तो डिस्कॉर्ड के ऊपर जो है सर्वर्स बनाए जाते हैं इस तरीके से। midjourney की जो कंपनी है उन्होंने midjourney ने एक अपना सर्वर बना रखा है वहाँ पे, और लोग उस सर्वर को जाके ज्वाइन करते हैं। उस सर्वर के ऊपर ही जो है वो लोग अपने ग्राफिक्स जनरेट कर पाते हैं। तो अगर मैं दोबारा से midjourney की वेबसाइट पे जाऊँ, यहाँ पे आ, हम चलते हैं midjourney के ऊपर, ठीक है। यहाँ पे सिंपली हम बीटा के लिए जो है अकाउंट के लिए हम लॉगिन करते हैं। मैं थोड़ा सा नीचे आता हूँ, यहाँ पे आपको दिख जाएगा, देखा आपने, थोड़ा सा नीचे आते हैं हमको दिखता है ज्वाइन द बीटा, साइन, दो ऑप्शन दिख जाते हैं। ज्वाइन द बीटा पे मैंने क्लिक किया, अब ज्वाइन द बीटा पे क्लिक करते हैं, हमें डिस्कॉर्ड का जो है आ, मिल जाता है, हमें बेसिकली इनवाइट आ जाता है डिस्कॉर्ड का, राइट। अब यहाँ पे हमें डिस्प्ले नेम सेलेक्ट करने को कह रहा है, जो भी आप डिस्प्ले नेम रखना चाहते हैं। तो लेट्स से मैं और रख देता हूँ अभी एम एफ या सिंपली Marketingfundas हम पूरा डाल देते हैं, राइट। Marketingfundas मैंने कंटिन्यू किया। कंटिन्यू करने के बाद ये मेरे से कह रहा है कि वेट फॉर सम वेरिफिकेशन, मुझे वेरिफिकेशन करके देनी होगी। ये कह रहा है कि please click on each image containing the largest animal in real life. तो रियल लाइफ में सबसे ज़्यादा बड़ा एनिमल जो है वो हॉर्स है, इन सब में से वेरीफाई किया मैंने एक बार एंड जो है वेरिफिकेशन डन। अब यहाँ पे ये देखिए डिस्कॉर्ड का लोगो आया है, डिस्कॉर्ड ओपन हो रहा है बेसिकली। अब मेरे को ये अकाउंट क्लेम करने के लिए जो है मेरे को ईमेल आईडी डालनी पड़ेगी यहाँ पे, तो मैं डाल देता हूँ अपनी ईमेल आईडी यहाँ पे। तो जस्ट मैंने ईमेल आईडी कॉपी किया एंड यहाँ जो है पासवर्ड हम यूज़ कर लेते हैं कुछ स्ट्रॉन्ग सा, सो that कि हमें बाद में कोई इशू ना हो, राइट। पासवर्ड भी डाल दिया हमने। क्लेम अकाउंट पे मैंने क्लिक किया, सेव कर देता हूँ इसे। एंड ये कह रहा है कि आप चाहें तो डेस्कटॉप वर्जन भी जो है डिस्कॉर्ड का आप यूज़ कर सकते हैं, उसमें जो है जैसे कि WhatsApp के डेस्कटॉप वर्जन आते हैं उसे भी उसी तरीके से जो है डिस्कॉर्ड का भी आता है। तो फिलहाल मेरे को यूज़ नहीं करना। अब सिंपली मैं जो है midjourney के अंदर आ चुका हूँ, राइट। अब ये मेरे से कह रहा है कि please must you must verify your account before you can send message in the server, right. तो मैं एक बार जाता हूँ जीमेल के ऊपर, ये देखिए मेरे को आया हुआ है मेल, मैंने वेरीफाई किया एंड जो है मेरा वेरिफिकेशन भी डन हो गया है। कंटिन्यू टू डिस्कॉर्ड एंड मैं डिस्कॉर्ड के ऊपर जा चु, आ चुका हूँ, राइट। तो इस तरीके से जो है यहाँ पे midjourney का अकाउंट क्रिएट किया जाता है। थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड है, आ, मतलब जो दूसरे के मुकाबले थोड़ा सा आपको डिफरेंट तरीका है यहाँ पे लॉगिन करने का, इसलिए मैंने जो है प्रॉपरली एक डेडिकेटेड वीडियो इसके ऊपर बनाना ज़्यादा ज़रूरी समझा, राइट। अब यहाँ पे आपको डिस्कॉर्ड चलाना अगर आता है तो वेल एंड गुड है, अगर नहीं आता तो मैं आपको थोड़ा सा आइडिया दे देता हूँ यहाँ पे। अब डिस्कॉर्ड के अंदर आप क्या कर सकते हैं, एक ही सर्वर के अंदर जो है आप मल्टीपल चैनल्स क्रिएट कर सकते हैं, राइट। यहाँ पे आपको दिख रहा होगा, सो मल्टीपल यहाँ पे रूम्स वगैरह, मल्टीपल चैट्स, अलग अलग डिफरेंट डिफरेंट चैट्स क्रिएट कर सकते हैं, राइट। लेट्स से ये न्यूबीज वाले जो आपको दिख रहे हैं यहाँ पे जो है ग्राफिक जनरेशन होता है। अगर आपको कोई सपोर्ट चाहिए, आ, किसी आ, कोई प्रॉब्लम आ रही है आपको आपके अकाउंट से रिलेटेड या जो भी आ रहा है, तो आप यहाँ पे सपोर्ट के लिए भी आपको ऑप्शन दिया जाता है। यहाँ पे चैट सपोर्ट करके या कुछ तो होगा। यहाँ पे ट्रायल सपोर्ट दिख रहा है अभी, क्योंकि हम ट्रायल पीरियड के अंदर है, राइट, इसलिए हमको ट्रायल सपोर्ट दिख रहा है। अदरवाइज पेड अकाउंट में प्रॉपर जो है customer support kind of thing आपको देखने को मिलता है। यहाँ पे स्टेटस आपको देखने को मिलता है कि कभी कभार जो है मेंटेनेंस मोड पे भी जाता है ना, डिस्कॉर्ड सर्वर मेंटेनेंस, यहाँ पे दिख रहे होंगे सारी चीज़ आपको। देन यहाँ पे अनाउंसमेंट्स, midjourney से रिलेटेड जो भी अनाउंसमेंट है वो यहाँ पे आपको दिखाई जाती है। कम्युनिटी अपडेट्स, रूल्स, सारी चीज़ें आपको अलग-अलग चैट्स यहाँ पे असाइन करके दी गई है उसके लिए। अब न्यूबीज के अंदर जो जाएंगे हम, न्यू कमर्स रूम्स आपको दिख रहे होंगे, न्यू कमर्स, न्यू कमर्स, तो यहाँ पे जो है ग्राफिक जनरेशन किए जाते हैं। ये देख रहे हैं लोग जो यहाँ पे कर रहे हैं। तो midjourney का आपको ये थोड़ा सा इंटरफेस अलग दिखता है, जहाँ पे दूसरे क्या डिजाइन जनरेट कर रहे हैं वो भी आपको यहाँ पे दिखता है, देख रहे हैं आप। तो ये जो दूसरे यूजर्स है midjourney के वो यहाँ पे जो है जनरेट कर रहे हैं। अब चलिए देखते हैं हमको यहाँ पे अगर एक नया डिजाइन क्रिएट करना हो तो किस तरीके से जो है किया जाता है। स्लैश सबसे पहले आपको दबाना है, स्लैश जैसे ही आप दबाएंगे यहाँ पे आपको जो है टाइप करना है इमेजिन, ठीक है। इमेजिन जो प्रॉम्प्ट, जो बेसिकली इमेजिन जो ऑप्शन है वो आपके प्रॉम्प्ट लिखने के लिए, मतलब आप midjourney से इमेजिन करने को कह रहे हैं, राइट। तो ये वाला देखिए, जैसे ही मैंने आई दबाया तो इमेजिन वाला सबसे ऊपर आ गया। अब जैसे ही मैंने इमेजिन दबाया, स्लैश इमेजिन, यहाँ पे अब जो है मेरे को प्रॉम्प्ट डालना है। अब लेट्स से मैं कोई भी एक प्रॉम्प्ट डालता हूँ कि photo of India's Prime Minister Mister Narendra Modi holding mic in his hand. इस तरीके से जो है हम प्रॉम्प्ट लिख सकते हैं। अब यहाँ पे हमने, मेरा मकसद क्या है कि मैं चाहता हूँ कि मिस्टर नरेंद्र मोदी जो इंडिया के प्राइम मिनिस्टर है उनके हाथ में एक माइक हो, ठीक है। अब मैं Google पे जाऊं, ऐसी इमेज ढूंढूं, मिले ना मिले, that is very problematic thing, right. कभी मिल सकता है, कभी नहीं भी मिल सकता, बट यहाँ पे जो है मैं अपने हिसाब से जो है फोटो जनरेट कर सकता हूँ। अब मैं सिंपली एंटर दबाऊंगा, यहाँ पे जो है मेरे को जैसे कि शुरू में ये मेरे से कह रहा है कि accept terms and conditions, okay मैंने टर्म्स एंड कंडीशंस को एक्सेप्ट कर दिया, एक्नॉलेज कर दिया, नो इशू। अब जैसा कि मैंने कहा यहाँ पे हमारा जो है ये अभी मैंने कोई सब्सक्रिप्शन नहीं ले रखा, इसलिए ये मेरे को सब्सक्रिप्शन रिक्वायर्ड का ऑप्शन दे रहा है। बेसिकली ये मेरे को सब्सक्रिप्शन लेने के लिए कह रहा है। तो यहाँ पे जैसा कि मैंने कहा midjourney पहले आपको फ्री क्रेडिट्स देता था जहाँ पे आप फ्री में यूज़ कर पाते थे midjourney को, बट अब जो है ज़्यादा सर्वर लोड की वजह से यहाँ पे midjourney आपको फ्री में यूज़ नहीं करने देता। यहाँ पे देखा आपने डायरेक्टली सब्सक्रिप्शन का इसने यहाँ पे प्रॉम्प्ट भेज दिया, हमको रिप्लाई दे दिया। अब मैं सब्सक्राइब पे जाऊंगा तो ये जो है यहाँ पे सब्सक्राइब वाला जो है अमाउंट, यहाँ पे एक बार मैं क्लिक करूँ ज़रा, तो यहाँ chat GPT, not chat GPT, sorry for that, यहाँ midjourney के बॉट ने मेरे को यहाँ पे मैसेज किया है सब्सक्रिप्शन वगैरह के लिए, सब्सक्रिप्शन प्लान के लिए, राइट। तो आप आगे चल के जब सब्सक्रिप्शन ले लेंगे इसका, आप चाहें तो वहाँ से बाहर से भी ले सकते हो, और बाहर से बेसिकली डायरेक्ट वेबसाइट से भी ले सकते हैं, या फिर यहाँ से भी मैनेज अकाउंट पे आप जाएंगे विजिट साइट पे आप जाएंगे तो यहाँ से जो है आप सब्सक्रिप्शन प्लान इनका ले सकते हैं, ठीक है। तो I hope आपको समझ आया होगा किस तरीके से जो है। अब यहाँ पे आपको दिख जाता है लिमिटेड जनरेशंस 200 पर मंथ, एट डॉलर के अंदर जो है आप 200 जो है जनरेशंस कर सकते हैं। जनरल कमर्शियल टर्म्स, इसके अलावा आपको access to member gallery, optional credit top-ups, अगर आपको एक्स्ट्रा क्रेडिट टॉपअप्स कराने हैं तो वो भी आपको मिल जाता है, जैसा कि हमने वहाँ देखा चार डॉलर पर आवर के बेसिस पे जो है, ठीक है। तो ये सारे ऑप्शंस आपको दिख जाते हैं, आप चाहें तो ले सकते हैं, अदरवाइज अभी फिलहाल आप कोर्स को थोड़ा सा और आगे जाइए, अगर आपको वैल्यूएबल लगता है तो आगे चल के ले सकते हैं, ठीक है। इस तरीके से जो है midjourney का अकाउंट क्रिएट कर किया जाता है। आगे चल के सीखते हैं किस तरीके से midjourney को यूज किया जाता है और midjourney से जो है इनकम जनरेट की जाती है, या फिर अपने आप को और ज़्यादा इफिशिएंट, ज़्यादा इफेक्टिव, ज़्यादा वर्दी एम्प्लॉय बनाया जाता है। गाइज इस वीडियो के अंदर जो है मैं midjourney के इंटरफेस को नेविगेट, नेविगेट करना सिखाऊंगा, किस तरीके से जो है पूरा डिस्कॉर्ड का जो है आप इंटरफेस चला सकते हैं, क्योंकि जो midjourney टूल है, midjourney प्लेटफॉर्म है, वो पूरा डिस्कॉर्ड के अंदर ही चलता है, राइट। डिस्कॉर्ड एक डिफरेंट प्लेटफॉर्म है, बट उसके अंदर ही जो है midjourney को यूज़ किया जाता है। अब मैंने पिछली वीडियो में आपको एक account overview kind of thing या फिर dashboard overview kind of thing आपको दे दिया था, बट स्टिल इस वीडियो में थोड़ा सा मैं डिटेल में सारी चीज़ें आपको बता देता हूँ, सो that कि आपको प्रॉपरली सारी चीज़ें uh, समझ आ जाए और कोई कंफ्यूजन ना रहे, राइट। तो चलिए सीधा चलते हैं डिस्कॉर्ड के सर्वर पे एंड बेसिकली डिस्कॉर्ड के midjourney सर्वर पे एंड यूज करते हैं midjourney को। So guys as you can see अब हम आ चुके हैं अपने डिस्कॉर्ड के ऊपर एंड यहाँ पे हमारा जो है midjourney का भी सर्वर हमको दिख रहा है, राइट। अब यहाँ पे होता क्या है कि जैसे कि आप डिस्कॉर्ड के ऊपर है, अब ये हम बाय डिफॉल्ट डायरेक्ट मैसेजेस के ऊपर हैं, ठीक है। जैसे आप डिस्कॉर्ड के ऊपर लॉगिन करेंगे आप डायरेक्ट मैसेजेस के ऊपर दिख जाएंगे। अब यहाँ पे आप अपने जो डायरेक्ट मैसेजेस आपको आए हैं डिस्कॉर्ड की तरफ, midjourney की तरफ से, वो आपको यहाँ पे दिख जाते हैं, राइट। डायरेक्ट मैसेजेस जितने भी चैट्स हैं वो सारे आपको यहाँ दिख जाते हैं। अब जो डिफरेंट डिफरेंट सर्वर्स के अंदर कॉन्वर्सेशन हो रही है वो आपको यहाँ पे दिखती है, ठीक है। यहाँ पे एक्सक्लेमेशन मार्क बार बार ये टिमटिमाता हुआ इसलिए दिख रहा है, ये बेसिकली आपको बता रहा है कि आप खुद से यहाँ पे आप अपना भी सर्वर जो है क्रिएट कर सकते हैं। जैसे ये एक डिस्कॉर्ड का सर्वर है, और नॉट डिस्कॉर्ड का, midjourney का सर्वर है, उस तरीके से आप भी जो है सर्वर यहाँ पे क्रिएट कर सकते हैं एंड उसके अंदर डिफरेंट डिफरेंट कॉन्वर्सेशंस कर सकते हैं, राइट। अब यहाँ पे जैसे हम अभी midjourney के सर्वर के अंदर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे midjourney के अंदर ही जो डिफरेंट डिफरेंट कॉन्वर्सेशंस आपको दिख जाती हैं, ठीक है। तो यहाँ पे इवेंट से रिलेटेड है, मैंने आपको पहले भी ये बताया पिछली वीडियो के अंदर, आपको डिफरेंट डिफरेंट यहाँ जो है कॉन्वर्सेशंस मिलते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे टेक्स्ट बेस्ड आपको यहाँ दिख रहा है, गेटिंग स्टार्टेड किस तरीके से जो है आपको स्टार्ट करना है। बेसिकली आपको सारे यहाँ पे इंफॉर्मेशन वगैरह दी गई है कि किस तरीके से जो है आप डिस्कॉर्ड के ऊपर जो है midjourney को यूज़ कर सकते हैं। अनाउंसमेंट, स्टेटस, ऐसे सारे डिफरेंट चैट्स बना रखे हैं यहाँ पे midjourney वालों ने, राइट। ये आप नहीं बना सकते, midjourney जो है वो अपनी साइड से इसे क्रिएट करते हैं। अब अगर आपको कोई डिज़ाइन क्रिएट करना है तो आपको यहाँ पे आ, आना पड़ेगा, इनमें न्यू कमर रूम्स के अंदर, यहाँ पे वन रूम्स के अंदर एक यहाँ न्यूबीज चैट बनी हुई है, इसके अंदर यहाँ पे दो चैट बनी हुई है। तो इनके अंदर जो है जाके आप अपने डिज़ाइंस को क्रिएट कर सकते हैं, राइट। इस तरीके से जो डिज़ाइन क्रिएट करके देता है। अब मोस्टली यहाँ पे क्या होता है, जैसे कि मैं आपको दिखाऊं यहाँ पे, मोस्टली आपको जो डिज़ाइन है वो चार आ, आपको ऑप्शन देता है midjourney, राइट। आप देख पा रहे होंगे यहाँ पे आपको जो है चार ऑप्शंस दिखेंगे जनरली, राइट। ये जैसे कि चार ऑप्शन दिख रहे हैं, तो अब चार ऑप्शन में जब भी आप पहला जो प्रॉम्प्ट डालेंगे तो उसके वो चार डिफरेंट वेरिएशंस आपको बना के देगा। तो आप इनमें से चार के जो ऑप्शन है आप चाहो तो इस पर्टिकुलर को अपस्केल कर सकते हो। यहाँ पे दिख रहा है आपको U one, U two, U three, U four, U and V one, V two, V three, V four. तो ये बेसिकली इसका मतलब क्या है, अगर आप पहले वाले को जो है अपस्केल अगर करना चाहते हैं, ठीक है, तो आप इसे दबाएंगे you one, जैसे कि इस पर्टिकुलर प्रॉम्प्ट के अंदर दबाया गया एंड इसने जो है you one को अपस्केल करके दे दिया। अब मैं इस पर क्लिक भी करूंगा तो ये इमेज जो है बड़ी हो जाएगी। अब यहाँ ओपन इन ब्राउजर करूंगा तो इस तरीके से जो है यहाँ पे क्लैरिटी आपको देखने को मिल रही है, राइट। देख रहे हैं कितनी परफेक्ट यहाँ पे क्लैरिटी है, कितनी सही क्लैरिटी आपको यहाँ देखने को मिल रही है। क्यों? क्योंकि इसने यहाँ पे अपस्केल करके दे दिया। अब लेट से आपको इसी वाली इमेज का डिफरेंट वेरिएशन चाहिए होता तो आपको we one पे क्लिक करना पड़ता, राइट। तो ये क्या करता है, इस पर्टिकुलर इमेज के और चार वेरिएशन आपको बना के दे देता। तो इसी तरीके से चारों के लिए है U one, U two, U three, U four. Let say इस वाले को आपको अपस्केल करना होता तो you four दबाते आप, ठीक है। तो इस तरीके से जो है चीजें यहाँ पे वर्क करती है। तो शुरू में आपको प्रॉम्प्ट के अंदर चार वेरिएशंस आपको बना के देगा। अब उस वेरिएशन को जिसको भी आपको परफेक्ट लग रहा है उसको आप चाहें तो आप स्केल कर सकते हैं, या फिर उसी पर्टिकुलर वेरिएशन के और डिफरेंट चार वेरिएशन यहाँ पे क्रिएट कर सकते हैं, राइट। तो यहाँ पे डिस्कशन वगैरह, देन प्रॉम्प्ट चैट यहाँ पे जो है यहाँ पे देखने को मिलती है आपको। तो ये सारे अलग अलग डिस्कशंस डिस्कशंस यहाँ चलते रहते हैं, ठीक है। यहाँ पे कुछ एक्स्ट्रा और आपको दिखेंगे। तो ये है कुछ midjourney का टोटल इंटरफेस। इसके अलावा नॉट एग्जैक्टली midjourney, ये बेसिकली जो मैंने बताया ये आपको और डिस्कॉर्ड का इंटरफेस बताया। अब डिस्कॉर्ड के अंदर ही जो है आप midjourney को यूज कर पाते हैं, तो डिस्कॉर्ड को ही समझना हमारे लिए बेहतर है, या फिर बोल सकते हो ज़रूरी है, राइट। यहाँ पे आप नीचे थोड़ा सा देख पाएंगे तो यहाँ पे आपको कुछ ऑप्शंस दिख जाते हैं, जैसे कि अनम्यूट, डिफेन एंड, तो ये तो बेसिकली हेडफोन एंड माइक के सेटिंग्स है। लेट से आप कोई यहाँ से जैसे हम WhatsApp Call करते हैं ना अपने WhatsApp एप्लीकेशन के थ्रू, उसी तरीके से आप यहाँ पे भी जो है कनेक्ट कर सकते हैं। इवन आप वॉइस नोट भी डाल सकते हैं तो उस चीज़ के लिए, राइट। तो यहाँ बाय डिफॉल्ट ये म्यूट रहता है, आप चाहे तो अनम्यूट कर सकते हैं। यहाँ पे आपका नाम दिख जाएगा, यूज़र नेम आप क्लिक करेंगे तो एक्स्ट्रा डिटेल्स आप कब ने कब आपने ज्वाइन किया एंड कस्टम स्टेटस वगैरह आप डाल सकते हैं। अकाउंट स्विच भी कर सकते हैं यहाँ पे मल्टीपल अकाउंट्स ऐड करके। इसके अलावा यूज़र सेटिंग्स में जाएंगे तो डिस्कॉर्ड से जुड़ी हुई सारी सेटिंग्स आपको यहाँ दिख जाती है।
राइट। आपका जो डिस्प्ले नेम है, यूज़र नेम, ईमेल वगैरह, यहाँ से पासवर्ड वगैरह चेंज कर सकते हैं। और इसके अलावा एक्स्ट्रा सिक्योरिटी, जिसे हम वो टू फैक्टर ऑथेंटिकेशन वगैरह बोलते हैं, वो सब सारी चीज़ आप यहाँ से कर पाएंगे। इसके अलावा सारे ऑप्शंस जो है डिस्कॉर्ड से रिलेटेड आपको यहाँ मिल जाते हैं, user settings, billing settings and app settings. तो डिस्कॉर्ड के अंदर भी जो है हमको एक्स्ट्रा एक ऑप्शन मिलता है सर्वर बूस्ट का, तो वो आप चाहें तो उसको भी आप चाहें तो सब्सक्राइब कर सकते हैं, जिसे नाइट्रो कहा जाता है, राइट। तो इसमें जो है चीज़ें आपको कुछ एक्स्ट्रा मिल जाती है, जैसे आप देख रहे हैं 500 MB upload, इसके अलावा custom emoji anywhere, unlimited super reaction, HD video streaming, two server boost and custom profile and more. तो ये सब सारी चीज़ें आपको मिल जाती है nitro basic and nitro plan के अंदर। नाइट्रो बेसिक के अंदर 299 पर मंथ होता है, it is two dollar ninety nine cents, तो अराउंड थ्री डॉलर, एंड ये नाइन डॉलर नाइन्टी नाइन सेंट्स। तो ये चीज़ें हैं। तो ये होता है आपका डिस्कॉर्ड की साइड से, राइट। ये आपको कोई midjourney प्रोवाइड नहीं करा रहा डिस्कॉर्ड की साइड से। midjourney के जो बेसिकली है आपको डायरेक्ट midjourney की वेबसाइट से ही जाके लेना पड़ेगा, जैसा कि मैंने आपको उस टाइम दिखाया था, ठीक है। आप midjourney की साइट से जाके जो है परचेज कर सकते हैं midjourney का प्लान। जैसे ही परचेज करेंगे आप यहाँ पे जो है midjourney को यूज़ कर पाएंगे। आगे चल के मैं जो है आपको प्रो प्लान जो हमने ले रखा है पेड प्लान, उसको दिखाने वाला हूँ, जिसके अंदर जो है सारी चीज़ों को हम आगे प्रैक्टिस करेंगे, ठीक है। तो इस वीडियो को चलिए मैं रैप अप करता हूँ यहीं पे। I hope आपको जो पूरा इंटरफेस है समझ आ गया होगा, क्लियर हो गया होगा। मैंने पिछले वीडियो में भी एक प्रॉपर ग्लिम्स दे दिया था आपको किस तरीके से इंटरफेस वर्क करता है। स्टिल मैंने एक डेडिकेटेड वीडियो इसको बनाया सो that कि आपको आइडिया लग जाए यहाँ पे, ठीक है। अब प्रॉम्प्ट का भी मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया था किस तरीके से यहाँ प्रॉम्प्ट डाला जाता है। जैसे मैं आपको दिखा दूँ, एक मैंने न्यू कमर्स वाला यहाँ खोला, चैट ओपन किया। अब ये हमारा फ्री अकाउंट है तो इसके अंदर काम नहीं करेगा। सबसे पहले आपको दबाना है फॉरवर्ड स्लैश एंड लिखना है इमेजिन। जैसे इमेजिन लिखेंगे ये सबसे ऊपर वाला आपको दिख जाएगा क्रिएट इमेज विद midjourney. तो इस पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे यहाँ पे जो है आप नया प्रॉम्प्ट डाल पाएंगे कि I need this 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 with that with that, और जो भी आपको एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन डालनी है, राइट। यहाँ पे आप देख रहे हैं ये लोगों के प्रॉम्प्ट हैं जो लोगों ने लिखे हुए हैं। ये कोई यूजर होंगे, मेलोसा वेव करके है, तो उन्होंने ये एक यहाँ पे प्रॉम्प्ट डाला है। देख रहे हैं यहाँ पे प्रॉम्प्ट थोड़ा सा डिफरेंट होता है, जैसे हम चैट जीपीटी में यूज़ करते थे उस तरीके का नहीं होता। यहाँ पे थोड़ा सा प्रॉम्प्ट जो है काफ़ी डिफरेंट होता है, राइट। तो वो भी सीखेंगे किस तरीके से जो है प्रॉम्प्ट डाले जाते हैं यहाँ पे। ये देखिए यहाँ पे इसने जो है एक्सपेक्ट रेशियो भी बताया, सिक्सटीन रेशियो नाइन होना चाहिए, तो इमेजेस इसने इस तरीके से निकाल के दिए, राइट। देख पा रहे हैं। तो यहाँ पे प्रॉम्प्टिंग आप चाहें तो दूसरी की भी थोड़ी बहुत प्रॉम्प्टिंग देख पाएंगे एंड जो है अपना भी जो है कर पाएंगे। गाइज अब जब हमारा midjourney के अंदर अकाउंट बन चुका है, हमने प्रॉपरली midjourney के इंटरफेस को सीख लिया है, अब डेफिनेटली हमारा जो नेक्स्ट टास्क होगा वो यही होगा कि किस तरीके से जो है हम प्रॉम्प्ट्स को लिख सकते हैं सो that कि हम जो है बढ़िया से बढ़िया इंटरैक्टिव से इंटरैक्टिव डिजाइंस एंड इमेजेस को है क्रिएट कर पाए, राइट। तो चलिए इस वीडियो में थोड़ा सा समझते हैं कि क्या वो की पॉइंट्स है, क्या वो मेन पॉइंट्स है जो हमें ध्यान में रखने चाहिए जब भी हम एक midjourney प्लेटफॉर्म के लिए जो है, अ, प्रॉम्प्ट्स को लिख रहे हैं, राइट। तो चलिए यहाँ पे मैंने कुछ पॉइंट्स को ऐड किया है जब भी आप midjourney प्लेटफॉर्म के लिए जो, अ, कीवर्ड्स आई मीन प्रॉम्प्ट्स को लिख रहे हैं तो इन पॉइंट्स को आपको ध्यान में रखना बहुत ज़रूरी है। एंड इसके बाद जो है मैं आपको कुछ एग्जांपल्स दिखाऊंगा कि किस तरीके से जो है प्रॉम्प्ट्स को लिखा जाता है midjourney के लिए एंड क्या उसमें डिफरेंसेस है हमारे चैट जीपीटी के प्रॉम्प्ट में और जो हमारे midjourney के प्रॉम्प्ट में, राइट। तो यहाँ पे आपको क्या-क्या चीज़ें जो है माइंड में रखने की ज़रूरत है। सबसे पहले तो आपको सिंपल एंड जो कॉमनली यूज्ड वर्ड्स है वो मोस्टली यूज करने हैं, जैसे कि king, queen, knight, wizard, dragon, इस टाइप के वर्ड्स जो है आपको अपने, अ, ग्राफिक के अंदर आई मीन प्रॉम्प्ट के अंदर जो है यूज करने हैं। तो यहाँ तो मैंने जस्ट एग्जाम्पल दिए हैं, तो इस तरीके के वर्ड आपको यूज करने हैं जो कि काफ़ी कॉमन है और काफ़ी सिंपल है, जो ज़्यादा लोग यूज़ करते हैं। बहुत ही ज़्यादा अ, अटपटा या फिर बहुत ज़्यादा अनसुना नाम आपको या फिर अनसुना वर्ड आपको जो है यूज़ नहीं करना है, क्योंकि कई बार जो हमारा, अ, chat, not chat GPT, again chat GPT बोल रहा हूँ मैं बार बार, सॉरी फॉर that, जो हमारा midjourney है वो अगर उन वर्ड्स को समझ नहीं पाता तो कई बार जो है वो कंफ्यूज हो जाता है और जो हमारा रिजल्ट आता है वो टोटली स्क्रैप आता है, राइट। सेकेंड पॉइंट है क्राफ्ट अ स्पेसिफिक फ्रेज। अब स्पेसिफिक फ्रेज कैसा हो सकता है, जैसे कि यहाँ पे मैंने एग्जांपल दिया है अ विविडली, सो गाइस उस फ्रेज को मैंने टोटली चेंज कर दिया क्योंकि वो मैंने जो फ्रेज ऐड किया था वो, अ, उतना मेरे को जो है स्पेसिफिक नहीं लग रहा था, इसलिए मैंने जस्ट जो है एक और नया जो यहाँ पे, अ, फ्रेज ऐड किया है जो कि है a rainbow coloured butterfly flying across a field of flowers during sunset. अब यहाँ पे आपको प्रॉपरली समझ आ रहा है, स्पेसिफिक चीज़ों के बारे में आपको आइडिया लग रहा है कि किस चीज़ के बारे में बात हो रही है। A rainbow coloured butterfly flying across a field of flowers during sunset. मैंने यहाँ पे, अ, जो एक पर्टिकुलर ऑब्जेक्ट है उसके बारे में बात किया जो कि हमारा रेनबो कलर्ड बटरफ्लाई, वो दिखता कैसा है वो भी मैंने यहाँ पे बता दिया, वो ऑब्जेक्ट क्या है वो भी मैंने यहाँ पे बता दिया, वो कर क्या रहा है, उसकी क्रिया क्या है वो भी मैंने यहाँ पे बता दिया कि वो उड़ रहा है और वो कहाँ पे उड़ रहा है वो चीज़ भी मैंने बता दिया, एक फील्ड के अंदर उड़ रहा है, फील्ड में उड़ रहा है, और वो फील्ड दिखता कैसा है वो भी मैंने बता दिया कि field of flowers, right. And जो टाइमिंग है, जो माहौल है उस टाइम का, वो भी मैंने यहाँ पे बता दिया कि ड्यूरिंग अ सनसेट, सनसेट हो रहा है, राइट। तो इस तरीके से जो है एक आप स्पेसिफिक फ्रेज लिख सकते हो जब भी आप जो है प्रॉम्प्टिंग कर रहे हैं, राइट। अब इसमें बहुत सी एक्स्ट्रा डिटेल्स अगर आपको ऐड करनी है तो कॉमा लगा के आप जो है एक्स्ट्रा डिटेल्स यहाँ पे ऐड कर सकते हैं, जैसे कि यहाँ पे मैंने लिखा है incorporate destructive descriptive adjectives that Aptly portray the envisioned image. So basically जो आपके माइंड में है उसके लिए डिस्क्रिप्टिव ऑब्जेक्टिव्स आपको ऐड करने हैं। Words like beautiful, colourful, intricate, detailed, massive and powerful. तो ये सारी चीज़ें जो हैं आप डिस्क्राइब करने के लिए, चीज़ों को और ज़्यादा सटीक बनाने के लिए आप यूज़ कर सकते हैं, राइट। तो ये थे तीन मेन पॉइंट्स। इसके अलावा यहाँ पे मैंने कुछ और मेन पॉइंट्स को जो है मेंशन किया है। If referencing an style, an art style including the name of notable artists like Vincent van Gogh, Picasso, Salvador Dali या फिर एम सी एसर, तो ये सारे जो है इनका अलग-अलग जो हर आर्टिस्ट है सबका अलग-अलग डिजाइनिंग का तरीका होता था। तो अगर आप किसी भी डिजाइनिंग का रेफरेंस देना चाह रहे हैं तो आप उनका नाम भी जो है डाल सकते हैं, उसको भी जो है midjourney समझ लेता है। तो midjourney काफ़ी फेमस जो अ, लोग हैं, फेमस पर्सनालिटीज, उनको समझ पाता है। जैसे कि शाहरुख खान डालेंगे आप, नरेंद्र मोदी आप डालेंगे, या फिर इसके अलावा जो भी जैसा कि फेमस पर्सनालिटी है, फेमस आर्टिस्ट है, उनके नाम भी आप डालेंगे तो वो उस चीज़ को डिटेक्ट कर पाता है और उसके हिसाब से ही जो है आपको रिजल्ट ला कर देता है, राइट। नेक्स्ट पॉइंट है हमारा, define the desired artistic style using terms such as abstract, contemporary, cubism, cyberpunk, fantasy. So जब आप इस टाइप के डिजाइन के बारे में सोच रहे हैं, लेट्स से आप माइंड में सोच रहे हैं कि यार कुछ एब्स्ट्रैक्ट हो, तो उस चीज को भी वहां डिफाइन कीजिए, राइट, सो that कि आपके मन मुताबिक, आपके आइडिया के हिसाब से वो डिजाइन निकाल कर दे, राइट। तो अगर आप कुछ ऐसा डिजाइन ढूंढ, आर्टिस्टिक टाइप ऑफ स्टाइल ढूंढ रहे हैं जिसमें आप सोच रहे हैं कि मेरे कंटेंट के अंदर एब्स्ट्रैक्ट डिजाइन होना चाहिए, तो वो चीज आप वहां पे डिस्क्राइब कीजिए, बताइए, राइट। ये आपके मन में सोचने से नहीं होगा, आपको पेपर पर या फिर टेक्स्ट के रूप में उसको उतार के देना पड़ेगा। लास्ट पॉइंट है, specify the preferred artistic medium और टेक्निक। ठीक है, आप यहाँ पे टेक्निक्स को भी जो है या फिर आर्टिस्टिक मीडियम जैसा कि यहाँ मेंशन किया गया है उसको भी आप स्पेसिफाई कर सकते हैं, such as Octane render, Unreal Engine और रे ट्रेसिंग और more precise outcome, for more precise outcome. तो ये अनरियल इंजन या फिर रे ट्रेसिंग जब हम गेमिंग करते हैं ना, तो गेमिंग के अंदर इन चीज़ों को यूज़ किया जाता है। तो इस चीज़ से जो है और ज़्यादा क्लैरिटी बढ़ती है और बोल सकते हो अगर आपको उस टाइप के कंटेंट चाहिए तो आप इन चीज़ों को भी जो है स्पेसिफाई कर सकते हैं, राइट। बेसिकली आप किसी टेक्निक के, अ, किसी टेक्निक को प्रेफर कर रहे हैं कि मेरे इस ग्राफिक के अंदर इस टाइप की ट्रैकिंग, अ, टेक्निक दिखनी चाहिए। मतलब लेट्स से मैं फॉर एग्जांपल मैं, अ, सोच रहा हूँ कि मैं एक डिज़ाइन बनाना चाहता हूँ जिसके अंदर रे ट्रेसिंग टेक्निक ज़रूर दिखनी चाहिए, या फिर अनरियल इंजन जिस तरीके का जो है ग्राफिक जनरेट करके देता है उस टाइप का ग्राफिक मेरे को दिखना चाहिए। अनरियल इंजन बेसिकली, अ, गेम्स चलाता है, गेम्स इस, अ, प्लेटफॉर्म पे डिज़ाइन होते हैं, राइट।
तो अब मैं चाहता हूँ कि अनरियल इंजन जैसा ग्राफिक जो जनरेट करके देता है उस टाइप के ग्राफिक में ये इमेज होनी चाहिए, तो वहाँ पे मेरे को ये चीज़ स्पेसिफाई करनी पड़ेगी, राइट। तो यहाँ पे एक चैलेंज ये आता है कि हमको इन टेक्नोलॉजीज के बारे में, इन टेक्निक्स के बारे में पता ही ना हो, राइट। तो ये धीरे धीरे आपको जो है डिफरेंट डिफरेंट जगहों से आप जब आइडिया लेंगे, उसके अलावा डिफरेंट डिफरेंट चीज़ों को ट्राई करेंगे midjourney के ऊपर, तभी आपकी जो है ये चीज़ सही होगी। ये एक ही बार में ऐसा कुछ नहीं है कि आपको घोल के पिला दिया, बता दिया, चार वर्ड्स या फिर चार फॉर्मूला आपको बता दिया, उन्हीं को आप अप्लाई करके बार बार यूज़ कर सकते हो, तो ऐसा यहाँ पे नहीं होगा। इसके अलावा आपको जो प्रॉम्प्ट लिखने का तरीका है वो भी थोड़ा सा डिफरेंट लगेगा हमारे चैट जीपीटी के कंपेयर में। अब यहाँ पे देखिए एक एग्जाम्पल है जो कि ये है, ये एक प्रॉम्प्ट है जिसमें लिखा है कि mystic old male warrior concept character, यहाँ पे कॉमा दे दे के मैंने एक्स्ट्रा डिटेल्स हमने ऐड की हुई है, राइट। तो सबसे मेन जो हमने बताया क्या है वो कि mystic old male warrior, right, comma concept character है वो, कॉमा पोर्ट्रेट है, comma profile, comma fantasy, comma magic, wisdom, magic glowing, runes, astonishing, mystical, runic tattoos, intricate details, mist, digital art. And यहाँ पे जो है हमने डिजाइनर बेसिकली जो आर्ट फॉर्म है उसका भी एक वहाँ पे रेफरेंस दिया कि Stanley Artgerm Lau and then Carol Bach and bokeh effect, bokeh. तो यहाँ पे कुछ इस तरीके का जो है हमको एग्जाम्पल मिला यहाँ पे, राइट। तो यहाँ पे देखा आपने, मैंने एक सेंटेंस नहीं लिखा, सिर्फ यहाँ पे मैंने डिटेल्स ऐड करता चला गया, एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन बताता चला गया, देता चला गया, राइट। एक और यहाँ पे एग्जांपल आपको देखने को मिला, a little girl with light brown short wavy curly hair with blue eyes floating in space, gazing, यहाँ पे कॉमा देके, gazing in wonder at a kosher clear detailed face. ये चीज मैंने यहाँ मेंशन करी है क्योंकि अगर ये चीज जो आपको स्पेसिफिक चाहिए वो अगर आप वहां मेंशन नहीं करोगे तो वो हो सकता है कि उस चीज बेसिकली वो कुछ डिफरेंट कर दे वहां पे, तो डेफिनेट सी बात है कि वो चीज आपको फिर पसंद नहीं आई है, राइट। तो जो चीज आपको डेफिनेटली चाहिए, जो चीज आपको डिटेल्ड चाहिए, उस चीज को यहाँ पे मेंशन कीजिए। जैसे कि हमको यहाँ पे डिटेल्ड फेस चाहिए था, वो चीज हमने मेंशन किया। अदरवाइज अगर हम डिटेल्ड फेस मेंशन नहीं कर सकते तो करते तो हो सकता है कि वो इस इमेज को आ, किसी दूसरे पर्सपेक्टिव पे या फिर किसी दूसरे एंगल में बना कर देता, जो कि शायद मुझे पसंद नहीं आता, राइट। एंड यहाँ पे फिर अगेन मेंशन किया मैंने clean cel shaded vector art by Louis van Barrel, it's not barrel it's Barley. Then Artgram Helen Hong by मकोटो शिनकी। तो बेसिकली यहाँ पे जो ये एक्स्ट्रा मैंने यहाँ पे दिया हुआ है, ये बेसिकली आर्ट फॉर्म्स और आर्टिस्ट वगैरह का जो है इंफॉर्मेशन है। आप चाहो तो इस चीज़ को स्किप कर सकते हो, ये जो नीचे का एरिया है, बाकी यहाँ तक का जो है आपको डालना ही पड़ेगा। नेक्स्ट एक आध और एग्जांपल्स देखते हैं। जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हैं extreme close up of an eye that is the mirror of the nostalgic moments, nostalgia, expression, sad emotions, tears, यहाँ पे टीयर्स देखने को भी मिल रहा है। Then made with imaginations, detailed photography, right, यहाँ पे डिटेल्ड एंड फोटोग्राफी मेंशन किया है सो दैट कि कुछ मन मुताबिक हमारे आ सके, जो हम अपने दिमाग में सोच रहे हैं उस टाइप की इमेज ये बना कर दे दे। एट के मैंने मेंशन करा है, राइट, सो दैट की क्वालिटी जो है बहुत ज़्यादा शार्प हो, बहुत ज़्यादा डीप हो। प्रिंटेड ऑन मोब इंट्रादा ब्राइट वाइट, ये बेसिकली हम जो है पेपर का यहाँ पे मेंशन किया है सो दैट कि हमें जो इफेक्ट चाहिए वो भी हमें मिल सके। ये जो एक फिल्टर आपको दिख रहा है वो फिल्टर इस कीवर्ड के डालने की वजह से आया। देन यहाँ पे लाइका एम सिक्स टी टी एल, हमने यहाँ पे लेंसेज का भी मेंशन करा है कि इस लेंस से अगर फोटो खींची जाए तो किस तरीके से आएगी, वो यहाँ पे हमें इमेज निकाल के दो, राइट। तो यहाँ पे हमने लेंसेज के बारे में भी लिखा है कि पिचहत्तर एम एम का लेंस और जो भी हमने यहाँ डिटेल दी है वो सारी चीज़ों को बेसिस पे, चीज़ों के बेसिस पे जो है ये इमेज बना कर देता है। देखा आपने कितना डिटेल्स डालना पड़ता है किसी इमेज को बनाने के लिए, राइट। अब हो सकता है आप थोड़े से कंफ्यूज हो रहे हो क्योंकि ये बहुत ज़्यादा एडवांस लेवल के प्रॉम्प्ट है और इसमें डिटेल्स को बनाने के लिए बहुत ज़्यादा जो है हाँ, प्रॉम्प्ट्स के अंदर जो है कीवर्ड्स को ऐड किया गया है। सिंपली अगर ऊपर का देखा जाए तो a cover photography, body and face photo, a beautiful young woman covered in water and liquid, clothes old and ragged, half buried on trash and garbage, hyper realistic model photography, 500 pixel poses, 500 pic, uh, pixel poses, detailed, intricate, right. अब यहाँ पे कुछ चीजें जो है उतना प्रॉपर नहीं आई, बट स्टिल हमें अच्छी लगी इसलिए जो है हम यूज कर सकते हैं। यहाँ पे जैसे कि कुछ चीजें जो थी half buried on trash and garbage, वो चीज आपको यहाँ नहीं दिख रहा होगा प्रॉपरली, राइट, क्योंकि वो चार एग्जाम्पल देता है उसमें से एक ये है, तो दूसरे में जो था कुछ इस तरीके के थे, राइट। तो आई होप आपको समझ आया होगा किस तरीके से जो है प्रॉम्प्टिंग की जाती है। अब मैं आपको कुछ एग्जाम्पल दूं हमारे उस जो डिस्कॉर्ड के ऊपर आपको ले जाके हमारे midjourney के अंदर। तो यहाँ पे लेट्स सी कुछ डिजाइंस को एक बार आप, मैं आपको क्रिएट करके दिखाता हूँ, राइट। तो मैं जैसा कि मैंने आपको बताया था forward slash imagine, right, imagine जैसे ही आया मैंने एंटर किया। अब यहाँ पे जो है प्रॉम्प्ट मेरे को लिखना है, अ बॉय looking towards sky have a has a and has a arc reactor. Oops, यहाँ पे थोड़ा सा मिस्टेक हो गया, यहाँ पे जो मेरा कर्सर है वो आगे भाग गया, reactor in his hand, right. अब यहाँ पे आपको लग रहा होगा मैं क्या किस चीज़ की बात कर रहा हूँ। तो लेट्स से एक इमेज हमको बनानी है जिसमें एक लड़का हो, आसमान की तरफ देख रहा हो एंड उसके हाथ में आर्क रिएक्टर हो। आर्क रिएक्टर शायद अगर आपने आयरन मैन वगैरह देखी होगी या फिर मार्वल्स का जो अवेंजर्स वगैरह अगर आपने देखा होगा तो उसमें देखा होगा टोनी स्टार्क जो कैरेक्टर है उनका, one of the main character, उसके सीने में एक डिवाइस लगा रहता है जो ग्लो करता है, तो उसको आर्क रिएक्टर कहा जाता है। तो उस तरीके की मैं मैं सोच रहा हूँ उसके हाथ में आर्क रिएक्टर होगा ना कि उसके सीने में। एंड जो थीम होगा, यहाँ पे मैं जो थीम डाल रहा हूँ मार्वल स्टाइल थीम डालने की कोशिश कर रहा हूँ। लेट्स सी हमको क्या डिजाइन मिलता है। Marvel style high quality and इसके अलावा अगर आप चाहें, जैसे कि बाय डिफॉल्ट आपको ये एस्पेक्ट रेशियो है वो ये देता है, राइट। इसे आप 520 बाय 520 बोले, 512 बाय 512 बोले या 1080 बाय 1080 बोल सकते हैं, राइट। तो बेसिकली 1080 बाय 1080 आपको देता है, ठीक है। बट आप चाहें तो एस्पेक्ट रेशियो आप खुद भी चेंज कर सकते हैं इसको यहाँ पे कमांड देके। तो लेट्स से मैं चाहता हूँ sixteen ratio nine, let's see हमको क्या मिलता है, राइट। अब मैं सिंपली एंटर दबाया मैंने एंड लेट्स सी हमको इस पर क्या मिलता है। बहुत छोटा प्रॉम्प्ट है, जो मैंने आपको एग्जांपल दिखाया वो काफ़ी बड़े थे, काफ़ी एडवांस थे, बट यहाँ पे जो है मैंने एक छोटा प्रॉम्प्ट यहाँ पे लिखने की कोशिश की है सो दैट कि आपको एक आइडिया लगे, राइट। यहाँ पे एज यू कैन सी हमारा डिज़ाइन बन रहा है, थोड़ा सा टाइम लेता है। यहाँ पे आपको जो है टाइम भी देखने को मिलेगा 31%, 62% एंड 93% एंड जो है डन हो चुका होगा। लेट्स सी, तो कुछ इस तरीके का जो है हमको डिज़ाइन इसने दिया है।
राइट। यहाँ पे हाथ में आर्क रिएक्टर है, ठीक है, उतना स्पेसिफिक नहीं हो पाया जितना हम चाह रहे थे, ठीक है, बट स्टिल जो है हमको एक एक्सेप्टेबल रिजल्ट हमको मिला है यहाँ पे, राइट। इसके हाथ में देख सकते हो आर्क रिएक्टर, इवन इस पर्टिकुलर इमेज में जो इसके चेस्ट पे भी आर्क रिएक्टर की एक लाइन जो रोशनी है वो दिख रही है यहाँ पे। एंड जो थीम है वो काइंड ऑफ मार्वल जैसा ही लग रहा है एंड डिफरेंट जो इमेजेस है। नाउ अब थोड़ा सा मैं आपको और एक्स्ट्रा चीज़ यहाँ पे बताऊँ तो जैसे कि यहाँ पे एग्जाम्पल में जाते हैं यहाँ पे, ठीक है। तो लेट्स से इसने हमको चार इमेज दी है, ठीक है। अब मैं चाहता हूँ ये मेरा इमेज फाइनल हो गया, मैं इसको अपस्केल करके बेसिकली इसको और, और ज़्यादा हाई क्वालिटी में आ, निकाल के इसे डाउनलोड करके रखना चाहता हूँ सो that कि मैं इसे बाद में यूज़ कर पाऊँ। तो उसके लिए मेरे को क्या करना पड़ेगा, ये है इमेज फर्स्ट, ये है सेकंड, ये है थर्ड, ये है फोर्थ। तो मैं मैं चाहता हूँ कि इस इमेज को जो है मैं अपस्केल करूँ, तो मैं क्या करूँगा, यू वन को दबाऊंगा सो that कि इस इमेज को ये अपस्केल करके दे दे मेरे को अलग से। बट लेट्स से मैं चाहता हूँ इसी इमेज के कोई एक्स्ट्रा वर्जन्स मेरे को, दूसरे तीन और वर्जन्स मेरे को बना के दे। उसके लिए मैं क्या करूंगा, ये सेम टाइम जैसे कि ये इमेज वन है, टू है, थ्री है, फोर है, इस बार मैं दबाऊंगा वी वन सो that कि इस इमेज का जो है ये और वर्जन्स बना के दे, राइट। मैंने वी वन दबाया, अब हम नीचे चलते हैं तो हमको जो है ये उसी इमेज के एक्स्ट्रा वर्जन्स बना के दे रहा है। यहाँ पे दिख रहा है आपको, वेटिंग टू स्टार्ट, थोड़ा सा टाइम लेता है जैसे कि मैंने कहा था, एंड जो हमें मोस्ट प्रोबेबली रिजल्ट मिलना चाहिए। सो गाइस ये रिजल्ट हमको मिला है इस बार, right. As you can see उसी इमेज के इसने डिफरेंट जो है वेरिएशंस बना के दिए हैं, राइट। तो इस तरीके से आप जो है चीज़ों को टेस्ट कर सकते हैं, अपने प्रॉम्प्टिंग को टेस्ट कर सकते हैं। अब यहाँ पे एक चीज़ आप देख रहे होंगे कि जो हमने एस्पेक्ट रेशियो डाला था वो इसने नहीं करके दिया, सिक्सटीन रेशियो नाइन, वो इसलिए नहीं क्योंकि हमने यहाँ पे एस्पेक्ट रेशियो नहीं लिखा, सिर्फ सिक्सटीन रेशियो नाइन लिख दिया, राइट। इस तरीके इसलिए जो है यहाँ पे इसने सिक्सटीन रेशियो नाइन का एस्पेक्ट रेशियो नहीं दिया हमको, राइट। ये वही थाउजेंड एटी बाय थाउजेंड एटी वाला दे। गाइस आने वाली वीडियोस के अंदर मैं आपको कुछ टेक्निक्स बताऊंगा जिसकी मदद से आप midjourney के थ्रू डिफरेंट डिफरेंट इमेजेस को जनरेट करके सेल कर सकते हैं उन्हें, या फिर midjourney के इमेजेस को जनरेट करके जो है पैसा कमा सकते हैं। डिफरेंट डिफरेंट तरीके हैं मार्केट में, कई आपको हो सकता है पता हो, कई आपको हो सकता है ना पता हो। तो कुछ जो यूनिक आइडियाज है वो मैं आपके साथ शेयर करूंगा आने वाले कुछ वीडियोस के अंदर, ठीक है। तो इस वीडियो के अंदर मैं एक सिंपल एक टेक्निक बताने वाला हूं जिसकी मदद से जो है आप इमेजेस को सेल करके, एआई जनरेटेड इमेजेस को सेल करके जो है एक नॉमिनल सा अमाउंट, I mean एक गुड अमाउंट जो है रेगुलर बेसिस पे इनकम कर सकते हैं, राइट। चलिए चलते हैं गूगल पर एंड समझते हैं कि ये कैसे किया जाता है। सो गाइस, ये तो आपको पता होगा कि इमेजेस को सेल भी किया जा सकता है, राइट। अगर आप इंडिया में एक Entrepreneur है, इवन मोटिवेशनल स्पीकर भी है वो, संदीप महेश्वरी करके, अगर आप उनके बिजनेस के बारे में जानते हैं तो शायद आपको पता होगा कि इमेजेस को सेल भी किया जाता है, राइट। उनकी एक वेबसाइट है इमेजेस बाजार करके, जहाँ तक मुझे याद आ रहा है, जिसमें बेसिकली वो उन्हीं की कंपनी है, उन्हीं की ऑर्गेनाइजेशन है, जिसमें वो इंडियन स्टॉक इमेजेस को सेल करते हैं, राइट। और ऐसे कई वेबसाइट्स है पूरे वर्ल्ड में, डिफरेंट डिफरेंट, इवन अडोबी की तरफ से आता है, आप, आपने नाम भी सुना होगा अडोबी स्टॉक या फिर शटर स्टॉक। आप यहाँ पे गूगल पे डायरेक्टली अगर जाके सर्च करते हैं इमेज सेलिंग साइट्स, राइट, तो यहाँ पे आपको कई सारे साइट्स मिल जाएंगे। यहाँ पे शॉपिफाई का एक ब्लॉग आ गया, इसमें अगर आप क्लिक करेंगे तो अराउंड सत्रह साइट्स जो है ये आपको यहाँ पे बता रहा है। लेकिन यहाँ पे छोटा सा एक कैश है, ठीक है। ये सारी जो वेबसाइट है, ये जितने भी हैं यहाँ पे, ये सब की सब एआई जनरेटेड इमेजेस को एक्सेप्ट नहीं करती, इनमें से कुछ करती है, कुछ नहीं करती, ठीक है। तो आपका टास्क यहाँ पे क्या आ जाता है, या तो आप मैनुअली फाइंड कर लीजिए, गूगल सर्च कर लीजिए कि कौन-कौन सी जो वेबसाइट्स है एआई जनरेटेड इमेजेस को एक्सेप्ट करती है एंड सेल करती है, राइट। तो इसमें क्या होगा, बेसिकली आपका टोटली मैनुअल काम हो जाएगा, जहाँ पे आपको पहले एआई के थ्रू जनरेट इमेजेस को जनरेट करनी है। मल्टीपल इमेजेस आप जनरेट कर सकते हैं। midjourney में आपको अच्छा खासा एक टेन ट्वेंटी डॉलर्स के अंदर जो है अच्छा खासा फास्ट आवर मिल जाते हैं, जहाँ पे आप अच्छे खासे गुड अमाउंट ऑफ जो जनरेशन से वो कर सकते हैं, राइट। और बाकी आप किस टाइप का जनरेशन कर पा रहे हैं ये तो टोटली आपके ऊपर है कि कित-, क्या क्वालिटी आप निकाल पा रहे हैं जनरेशन्स के थ्रू, राइट। अब उन जनरेशन्स को जो है आप उन वेबसाइट्स पे जाके मैनुअली पब्लिश कर सकते हैं। हर वेबसाइट के अंदर अपना अमाउंट डाल सकते हैं कि आपको कितने में वो सेल करना है, ठीक है। कुछ वेबसाइट्स पे आप डाल सकते हैं और कुछ पे कोई नहीं होता ऐसा कोई ऑप्शन, मोस्टली में नहीं होता कोई ऑप्शन कि आप कितने में वो सेल करना चाहते हैं, वो ऑटोमेटिकली एक सेट अमाउंट में, फिक्स अमाउंट में सेट होता है। और उसमें से कुछ परसेंटेज वो प्लेटफॉर्म रख लेता है जहाँ पे भी वो फोटो बिकी है, इमेज बिकी है, एंड बाकी जो है रेस्ट अमाउंट आपको आपके अकाउंट में क्रेडिट हो जाता है, ठीक है। उसी अकाउंट में आएगा, एक थ्रेशोल्ड कंप्लीट करेंगे, मतलब आप आ, कोई वेबसाइट आपको फिफ्टी डॉलर पे पेमेंट कर देती है, कोई आपको सौ डॉलर पे पेमेंट कर देती है, तो ये डिपेंड करता है, right. But on the other hand एक और आपके पास ऑप्शन है, ठीक है। मैनुअल तरीका मैंने आप बता दिया आपको, और मैनुअल तरीका टोटली फ्री है, इसमें आपको कोई एक भी रुपया खर्च नहीं करना एक्सेप्ट जनरेशन का। जनरेशन में आपको जो है पैसा खर्च हो सकता है अगर आप midjourney को यूज कर रहे हैं, राइट। midjourney के अलावा अगर आप कोई दूसरा प्लेटफॉर्म यूज कर रहे हैं लाइक ब्लू विलो करके है, जो मैं आगे आपको और बताऊंगा वेबसाइट्स के बारे में। कई सारी वेबसाइट्स हैं इमेज जनरेशंस वाली जो फ्री में भी आपको ऑप्शंस देती है, आई मीन फ्री जनरेशन का ऑप्शन देती है। हालांकि उनमें जो टॉप पर है वो midjourney है, इसमें बहुत सारे फीचर आपको मिल जाते हैं और उसी चीज़ का ये पैसा भी लेते हैं, राइट। तो चलिए, अगर आपने क्रैक ढूंढ लिया कि चलिए मैं आ, कहीं किसी तरीके से फ्री में इमेजेस जनरेट कर पाऊंगा, तो उसके आगे का जो रोड मैप है, अगर आप मैनुअल मेथड से जा रहे हैं जहाँ पे आप वेबसाइट्स को खुद फाइंड आउट करेंगे, उन पे साइन अप करेंगे एंड मैनुअली हर वेबसाइट में उन इमेजेस को अपलोड करेंगे एंड वेट करेंगे सेल का, तो ये एक सिंपल मेथड है जिसमें आपका एक भी पैसा, एक भी रुपया खर्च नहीं होने वाला। But on the other hand अगर आपको थोड़ा सा कन्वीनियंट चाहिए, थोड़ी सी आसानी चाहिए, सहूलियत चाहिए कि मैं एक ही प्लेटफॉर्म पे अपलोड कर पाऊँ सारी इमेजेस को और वहीं से हर वेबसाइट पे जो है मेरी इमेज बिकने के लिए लग जाए, तो उसके लिए आप एक वेबसाइट है जिसका नाम है वायर स्टॉक करके, मैं आपको दिखाता हूँ। वायर स्टॉक करके एक वेबसाइट है, उसके थ्रू जो है आप वहीं पे अपनी इमेजेस को अपलोड कर सकते हैं और वायर स्टॉक आपके बिहाफ पे सारी वेबसाइट्स के ऊपर जो है उन इमेजेस को बिकने के लिए लगा देता है, राइट। तो ये थोड़ा सा कन्वीनियंट हो जाता है आपके लिए, but convenient come with the cost, ठीक है। आपको वो जो प्लेटफॉर्म है वो टोटली फ्री नहीं मिलता है। हाँ, शुरू में आपको फ्री क्रेडिट्स मिल जाते हैं, मतलब आप पाँच छः फोटोज़ जो है फ्री में आप पब्लिश कर सकते हैं, बट उसके बाद जो है वो एक आपसे अमाउंट चार्ज करते हैं सो that कि वो इस चीज़ को मेंटेन कर पाए। मैं आपको वेबसाइट बता देता हूँ, वेबसाइट का नाम है वायर स्टॉक, ठीक है। वायर स्टॉक आप सर्च करते हैं, यहाँ पे आपको दिख जाता है वायर स्टॉक डॉट आई ओ, ठीक है। ये वेबसाइट का यू आर एल है W W W dot wire stock dot I O. ये इनकी वेबसाइट है कि यहाँ लिखा भी है monetize your creativity, sell photos, A I art and videos, right. अब यहाँ पे आप क्लिक करेंगे, जैसे इस पे क्लिक करेंगे इनकी वेबसाइट ओपन होगी, काइंड ऑफ uh, सारे इनके फीचर्स यहाँ दिख जाते हैं आपकी क्या क्या कर सकते हैं, ठीक है। इवन इनका भी एक एआई बॉट है लाइक midjourney, राइट, वो भी डिस्कॉर्ड सर्वर पे चलता है, ठीक है। डिस्कॉर्ड आप चाहें तो उसे भी यूज़ कर सकते हैं, उसे यूज़ करने के लिए भी जो है आपको आ, प्लान लेना पड़ता है, राइट। एक ही प्लान से आपकी सारी चीज़ें हो जाती है, उसी से उसी प्लान से आप जो है इनके एआई बॉट को यूज़ कर पाएंगे और उसी प्लान से जो है आप इमेजेस को अपलोड भी कर पाएंगे। और अगर आप इनका ही एआई बॉट यूज़ करके जनरेट करते हैं तो और ज़्यादा इजी हो जाता है आपको, क्योंकि आप डायरेक्टली midjourney से ही उन फोटोज़ को वायर स्टॉक पे लिस्ट कर पाएंगे, राइट। सिंपली साइन अप करने के लिए आप क्या कर सकते हैं, साइन इन करने के लिए, I mean sorry for that, या साइन अप करने के लिए आप सिंपली यहाँ पे आ सकते हैं एंड यहाँ पे आप जिससे भी आपको सहूलियत हो आप कर सकते हैं, मैनुअली कर सकते हैं, account name, display name, email address, password वगैरह डाल के, या फिर आप डिस्कॉर्ड के थ्रू, Google के थ्रू, Facebook के थ्रू भी जो है यहाँ पे साइन अप कर सकते हैं। साइन अप करते ही आपके सामने कुछ इस तरीके का ब्लैंक डैशबोर्ड दिखता है।
ठीक है, यहाँ पोर्टफोलियो सेक्शन पे हूँ मैं अभी। ठीक है, कुछ इस तरीके का आपको पोर्टफोलियो दिखेगा जहाँ पे आपका नाम आ रहा होगा, डिस्प्ले नेम। आप यहाँ पे अपनी इमेज वगैरह लगा सकते हैं आप चाहे तो, एंड यहाँ पे आपकी अर्निंग्स, डाउनलोड्स वगैरह शो करेगा। ठीक है, कुछ इस तरीके का नॉर्मल सा सिंपल सा आपको इंटरफेस देखने को मिलता है। ठीक है, यहाँ पे आपको अपलोड बटन दिखता है। यहाँ पे ये एक चीज़ का ध्यान रखिएगा, ये अभी टोटली फ्री अकाउंट है। इस अकाउंट में मैंने कोई अभी तक प्रो प्लान या कुछ भी परचेज नहीं करा है, इसलिए ये मेरे को अपग्रेड बटन यहाँ शो कर रहा है। मैं इसे हटा देता हूँ फिलहाल के लिए। ठीक है, अब यहाँ पे मैं जैसे ही अपलोड बटन पे क्लिक करता हूँ, ये मेरे से पूछता है कि कैसे आप अपलोड करना चाहते हैं, F T P, Dropbox, Google Drive, जहाँ से भी आपको अपलोड करना है। लेट से मैं अगर कंप्यूटर सेलेक्ट करता हूँ, ठीक है, एंड यहाँ पे कोई इमेज मैं ले लेता हूँ फिलहाल के लिए। हाँ, एक चीज़ का आप ध्यान रखिएगा, जो इमेज है हाई क्वालिटी के अंदर होना चाहिए। मतलब जब भी आप इमेजेस को जनरेट कर रहे हैं तो एटलीस्ट उनको फोर के या फिर टू के रिजोल्यूशन में उनको अपस्केल कर लीजिए, ताकि जो ये है इमेजेस को एक्सेप्ट कर ले, राइट। अगर वो इमेजेस में अच्छी खासी क्वालिटी नहीं होगी तो ये इमेजेस को एक्सेप्ट नहीं करता। ठीक है, तो यहाँ पे इस इमेज को देख लेते हैं, whether it will accept it और नॉट. तो यहाँ पे ये इमेज जो है अपलोड हो रही है एंड यहाँ पे आप देख पाएंगे ये लिमिट आपको यहाँ पे दिखा रहा है। ठीक है, पांच इमेजेस तक की आपको लिमिट दिखा रहा है market place and challenges submission की। तो इसका मतलब ये है कि आप सिर्फ पांच इमेजेस तक जो है यहाँ पे सबमिट कर सकते हैं। ठीक है, उसके बाद अगर करना है आपको तो उसके लिए आपको जो है इनका सब्सक्रिप्शन प्लान लेना पड़ेगा। मंथली सब्सक्रिप्शन प्लान ले सकते हैं, ईयरली ले सकते हैं, जो भी आपको सुटेबल लगे। नाउ हाँ, कुछ चीज़ें और है, उससे पहले मैं एक काम करता हूँ, एक एआई के थ्रू इमेज जनरेट करता हूँ, फोर के रेजोल्यूशन या टू के रेजोल्यूशन उसको करता हूँ एंड यहाँ पे अपलोड करता हूँ, सो that कि आपको यहाँ पे सारी चीज़ें मैं बता पाऊँ, क्योंकि ये इमेज ये ले नहीं रहा है और I you I think you have the idea that क्यों नहीं ले रहा है। यहाँ पे सिंपली लिखा गया है कि image resolution must be at least four megapixel. So basically ये इमेज रिजोल्यूशन उतनी ज़्यादा नहीं है जिसकी वजह से ये दिखा रहा है, राइट। तो इमेजेस हाई क्वालिटी के अंदर होनी चाहिए। सो गाइस, जैसे ही मैंने एक हाई क्वालिटी इमेज को अपलोड किया, यहाँ पे आराम से वो इमेज जो है अपलोड हो गई है, as you can see here. And जैसे ही वो इमेज अपलोड हुई, यहाँ पे जो है आप सारे ऑप्शंस को देख सकते हैं कि वो अनलॉक हो गया। एंड यहाँ पे अगर मैं इस इमेज को पोस्ट कर दूंगा तो ये जो क्रेडिट है ये वन की जगह टू दिखेंगे मेरे को, मतलब जो लिमिट है वो बेसिकली पाँच तक की है, तो पाँच इमेजेस तक की मेरे पास लिमिट है। तो अब आप क्या कर सकते हैं, या तो आपके पास पहला ऑप्शन यही है कि अगर आप एक भी पैसा खर्च नहीं करना चाहते बट स्टिल इस टूल को यूज़ करना चाहते हैं वाई स्टॉक को, तो सिंपली पांच इमेज आप हाई क्वालिटी अपने जो पांच बेस्ट इमेजेस है वो आप अपलोड कर सकते हैं एंड वेट कर सकते हैं कि हाँ कोई उन पे सेल आ जाए, राइट। अगर उससे ज़्यादा अगर आपको अपलोड करने हैं उसी टाइम तो फिर आपको जो है प्रो प्लान के लिए जाना पड़ेगा, सब्सक्राइब करना पड़ेगा इसको। अदरवाइज आप पाँच को अपलोड करके थोड़ा सा वेट कर सकते हैं, जैसे ही आपको सेल आए थोड़ा सा उन पांच इमेजेस से अगर आपको कुछ रेवेन्यू आ जाता है तो उस रेवेन्यू को आप जो है दोबारा री इन्वेस्ट कर सकते हैं वाई स्टॉक का जो अपग्रेडेड प्लान है उसको लेने के लिए। एंड उसके बाद जो है आप मल्टीपल इमेजेस को अपलोड करके जो अपना रेवेन्यू है उसको बढ़ा सकते हैं, राइट। तो ये तरीका है। थोड़े मोड़े आपको जो है हैक्स, छोटे मोटे ट्रिक्स आपको ढूंढने पड़ेंगे। मैंने आपको पहला मेथड भी बता दिया जिसके थ्रू आप जो है मैनुअली हर वेबसाइट पे जाके आप पब्लिश कर सकते हैं। थोड़ी सी आपको मेहनत बचानी है तो आप वहाँ पे वायर स्टॉक को यूज़ कर सकते हैं, जहाँ पे आपको सिंपली एक वेबसाइट पे ही आ, इमेज को अपलोड करनी है एंड वो हर जगह पब्लिश हो जाएगी। यहाँ पे एक चीज़ ये कह रहा है कि select if this is AI generated content. Obviously हमको ये सेलेक्ट करना पड़ेगा क्योंकि कुछ वेबसाइट्स ऐसी होती हैं जो एआई जनरेटेड कंटेंट को एक्सेप्ट नहीं करती। तो अगर हमने इसे सेलेक्ट कर दिया है तो वायर स्टॉक उन वेबसाइट को जो है हमारा कंटेंट सबमिट नहीं करेगा। यहाँ पे अगर मैं यहाँ पे हवर करूँ तो यहाँ पे लिखा भी है कि note that some of our partner market places do not accept AI generated content, that's why इसने पूछा हमसे। एंड यहाँ पे ऑप्शनल यहाँ पे लिखा हुआ है कि प्रॉम्प्ट डिटेल्स फॉर सेल, तो आप चाहें तो प्रॉम्प्ट की डिटेल्स भी आप दे सकते हैं कि आपने क्या प्रॉम्प्ट डिटेल्स डाला था, सो that कि उनके बेसिस पे, उन कीवर्ड्स के बेसिस पे, उन कंटेंट के बेसिस पे ये ज़्यादा अच्छे से जो है आपके इस कंटेंट की सर्चेबिलिटी बना पाए एंड राइट ऑडियंस तक पहुंचा पाए, सो that की सेल आए। आप प्लेटफॉर्म सेलेक्ट कर सकते हैं जहाँ से भी आपने जो है इमेज को जनरेट किया, midjourney है, डाली है, स्टेबल डिफ्यूजन है, देन वायर स्टॉक भी है जैसे कि मैंने कहा था, ठीक है। एंड यहाँ पे जो है आप प्रॉम्प्ट लिख सकते हैं। इसके अलावा sell on sell on market places, of course market places पे सेल करना है, ठीक है। यहाँ पे सारे मार्केट प्लेसेस आपको दिख रहे हैं, ठीक है, जहाँ पे सेल होंगे। आप साथ ही साथ में यह कर्सर हवर करके देख सकते हैं कि यह क्या इसमें इंफॉर्मेशन एक्स्ट्रा मिल रही है आपको, ठीक है। तो यहाँ पे आपको कई सारे वेबसाइट है जहाँ पे ये आपकी जो इमेज है वो सेल होगी। नाउ यहाँ पे सिंपली आप sell your portfolio, sell from your portfolio भी सेलेक्ट कर सकते हैं, क्योंकि हमारे पोर्टफोलियो से भी ये बिकनी चाहिए। ऑब्वियसली कहीं से भी बिके, बस आना चाहिए हमारे पास सेल, राइट, यही हमारा मोटिव है। तो हर मार्केट प्लेस पे भी हमने लिस्ट कर दिया, हमारे पोर्टफोलियो से भी ठीक है हमने लिस्ट कर दिया। एंड यहाँ पे हम इसका कैप्शन लिख सकते हैं, थोड़ा सा डिस्क्राइब कर सकते हैं इस इमेज को अगर आप चाहें तो, ठीक है। उसके बाद डायरेक्टली जो है आप पोस्ट कर सकते हैं। जैसे आप पोस्ट करेंगे इमेज आपकी ये जो है पोर्टफोलियो के अंदर पोस्ट हो जाएगी, जो आपके पोर्टफोलियो के अंदर दिखना शुरू हो जाएगी। And if you are lucky then you can get a sale as well. यहाँ पे जैसे ही हम हमारी इमेज जो है पब्लिश होती है, यहाँ पे अगेन इनका ये विंडो आप ओपन हो जाता है, जहाँ पे ये आपको प्रीमियम प्लान वगैरह लेने के लिए इंसिस्ट कर रहे हैं, राइट। यहाँ पे आपको दिख रहा है मंथली एंड ईयरली बेसिस पे। मैं इसको थोड़ा सा क्लोज करता हूँ अभी फिलहाल, एंड इसको भी मैं क्लोज करता हूँ। एंड यहाँ पे जो है हमारी इमेज अपडेट हो चुकी है, गैलरी के अंदर दो इमेजेस अब दिखने लगी है, राइट। तो ये अभी हम हैं पोर्टफोलियो सेक्शन पे। डैशबोर्ड सेक्शन पे जैसे ही जाते हैं डैशबोर्ड के ऊपर, यहाँ पे हमको पूरा प्रॉपर व्यू दिखता है कि हमारी इमेजेस, सबसे पहले तो ये सारे आपको प्लेटफॉर्म दिख रहे हैं जहाँ पे हमारी इमेजेस जो हैं बिकने के लिए लगेंगी। वाई स्टॉक डायरेक्ट जो कि ये वाई स्टॉक की खुद की स्टोर है, ठीक है। उसके बाद हमारा शटर स्टॉक है, pond five, extra channels, then Getty या आई स्टॉक, गेटी इमेजेस आपने नाम सुना होगा, काफ़ी महंगे इमेजेस बिकते हैं वहाँ पे, right. Then instant pay, dream dreams time, then deposit photos, data, तो काफ़ी आपको यहाँ वेबसाइट्स मिल जाते हैं। मैं आप सबका नाम नहीं पढ़ के आपको सुनाने वाला। यहाँ पे इसके अलावा टोटल बैलेंस आपको दिख जाएगा। सो बेसिकली ये डैशबोर्ड है आपका, क्या सेल आ रही है क्या नहीं आ रही है, पूरा आपको यहाँ रिपोर्ट दिखती रहेगी, राइट। उसके अलावा एक फीचर और यहाँ पे मिलता है, वो है चैलेंजेस। तो यहाँ पे रेगुलर बेसिस पे काफ़ी चैलेंजेस आते रहते हैं जिनमें अच्छा खासा अमाउंट आपको जो है प्राइस मनी के तौर पर दिया जाता है। तो उसमें करना क्या है, सिंपली आपको जब आप चैलेंजेस सेक्शन में जाएंगे तो आपको कई सारे यहाँ पे चैलेंजेस देखने को मिलेंगे। इनके सामने प्राइस मनी भी दिखता है आपको, कितने टाइम में एंड होने वाला है वो भी दिखता है, और कितने सबमिशंस आ चुके हैं वो भी दिखता है। तो बेसिकली होता क्या है कि यहाँ पे आपको आ, कुछ डिस्क्रिप्शन दिया गया और उस डिस्क्रिप्शन के बेसिस पे जो है आपको एक अपने तरफ से एक इमेज को जनरेट करना है। यहाँ पे एक एग्जाम्पल इमेज आप देख पाएंगे, ठीक है, और यहाँ पे डिस्क्रिप्शन देख पाएंगे। उस डिस्क्रिप्शन के बेसिस पे आपको एक अपना तड़कता भड़कता इमेज जनरेट करना है एंड यहाँ पे जो है अपलोड कर देना है, ठीक है। सेम तरीके से आप अपलोड कर सकते हैं कंप्यूटर के थ्रू एंड आपकी इमेज जैसी अपलोड होगी यहाँ पे आ, अगर आप लकी हुए तो आप ये प्राइस मनी जीत सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे किसी के अंदर यहाँ पे पचास डॉलर, अगर पचास डॉलर को I N R करेंगे तो अराउंड चार हज़ार से बयालीस सौ रुपये तक का जो है यहाँ पे एक इमेज जनरेट करने का आपको मिल जाता है, मतलब अगर आप जीते तो, राइट। इट इज़ अगर, इफ, राइट, ये ज़रूरी नहीं है कि आप जीतेंगे। हाँ, अगर आपके प्रॉम्प्ट में दम है, आपकी जनरेशन में दम है, तो वाई नॉट, क्यों नहीं जीत सकते, राइट। एक और आपको यहाँ पे दिखता है, ठीक है, यहाँ पे सबमिशंस काफ़ी कम है तो जीतने के चांसेस भी बढ़ जाते हैं एंड ज़्यादा देर तक चलने भी नहीं वाला, सोलह घंटे में जो है ये चैलेंज बंद हो जाएगा एंड प्राइस मनी भी ठीक ठाक है। इसके अलावा स्क्रॉल करता हूँ यहाँ थोड़ा सा और नीचे, एक और हमको यहाँ दिखता है जिसमें अगेन सेम चीज़, सब हर चैलेंज के अंदर आपको सेम ही दिखता है, डिस्क्रिप्शन, एक example image and prize money, कितना दिन में एंड होगा एंड सबमिशंस वगैरह, ठीक है। जनरेट का बटन इसलिए दिख रहा है कि जैसा कि मैंने बताया था वायर स्टॉक खुद भी अपना जो है आ, उनका खुद का भी जनरेशन बॉट है, वायर स्टॉक बॉट है, ठीक है, जो सेम एज लाइक जैसे आप midjourney को डिस्कॉर्ड पे यूज़ करते हैं, सेम वायर स्टॉक का भी जो है बॉट है उसे आप midjourney पे यूज़ कर सकते हैं। तो इस पे अगर क्लिक करेंगे तो सीधा आपको वायर स्टॉक के बॉट पे लेके जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे आप प्राइस देख सकते हैं, वहाँ टू हंड्रेड डॉलर, सॉरी वहाँ फिफ्टी डॉलर था, यहाँ पे टू हंड्रेड डॉलर है। मतलब एक इमेज करने पे अगर आप जीतते हैं, ठीक है, उस इमेज आप वो सिर्फ एक सिंगल इमेज आपको अराउंड पंद्रह हज़ार रुपये जो है जिता सकती है।
थोड़ा सा और नीचे आएंगे, यहाँ पे सौ डॉलर की प्राइसिंग है। तो ऐसे रैंडम आपको प्राइसेस आते रहते हैं, इवन कभी कभार छः सौ, सात सौ, साढ़े सात सौ, आठ सौ डॉलर तक की भी जो है प्राइसिंग्स यहाँ देखने को मिल जाएंगे आपको। तो डिपेंड करता है, ये रेगुलर बेसिस पे चेंज होते रहते हैं। जैसे ही सोलह घंटे में खत्म होगा तो इसकी जगह एक और आ जाएगा, ये भी सोलह घंटे में खत्म होने वाला, इसकी जगह एक और आ जाएगा, ये छः दिन है, ये दो दिन है, ऐसे चलता रहता है, ठीक है। तो ये है वाई स्टॉक को यूज़ करने के थोड़े से दो तीन फ़ायदे। तो अगर आप रेगुलर बेसिस पे जनरेट करते हैं तो क्यों नहीं कर सकते ये चीज़ भी, राइट। तो I hope आपको समझ आया कि किस तरीके से जो है एआई इमेजेस को जनरेट करके भी जो है पैसा कमाया जा सकता है अच्छा खासा। एंड मैंने प्रॉपर आपको दोनों मेथड बता दिए, पहला वाला टोटली फ्री है और दूसरा वाले में थोड़ा सा आपको जो है आ, पे करना पड़ सकता है, थोड़ा सा खर्च करना पड़ सकता है, बट हाँ थोड़ा सा अगर आप तिकड़म लगाएं, तिकड़मबाजी कुछ थोड़ी बहुत करें तो इसको भी फ्री में किया जा सकता है। जैसा कि मैंने बताया, पांच इमेजेस अपलोड कीजिए, थोड़ा सा वेट कीजिए, अगर उससे कुछ सेल आ जाए तो उसी अमाउंट को आप जो है रिसाइकल कर सकते हैं, मतलब दोबारा इन्वेस्ट कर सकते हैं। चलिए आप थोड़ा सा अपनी साइड से भी किसी भी मेथड को यूज़ करने से पहले अपनी साइड से जो है रिसर्च करना बहुत ज़रूरी है। मैं जस्ट आपको इन्फॉर्म कर रहा हूँ चीज़ों के बारे में कि कैसे कैसे दुनिया में जो है लोग अर्न कर रहे हैं टेक्निक्स को अपना के, ठीक है। नए नए टेक्निक्स रेगुलर बेसिस पे आते जाते हैं एंड जो इनिशियल बेसिस पे इन टेक्निक्स को, इन तरीकों को अपना लेते हैं, वो अच्छा खासा अमाउंट जो है अर्न कर लेते हैं एंड उसके बाद जो है कंपटीशन काफ़ी बढ़ जाता है। तो मैंने आपको टेक्निक बताया, आप थोड़ा सा रिसर्च कीजिए, अगर आपको अच्छा लगे तो आप अपना जो है टाइम यहाँ पे इन्वेस्ट कर सकते हैं। गाइस, इस पर्टिकुलर वीडियो में मैं आपको एक और सिंपल येट इफेक्टिव तरीका बताने वाला हूँ जहाँ पर आप एआई की मदद से कंटेंट या ग्राफिक्स को जनरेट करके जो है अच्छा खासा इनकम कर सकते हैं। अब वो कैसे है, यहाँ पे मैंने हेडिंग के अंदर ही लिख रखा है कि earn money with Instagram page and AI generated images. Guys, आपने देखे होंगे ऑलरेडी कई सारे Instagram पे और सोशल मीडियाज के ऊपर जो है लोगों ने इंडिपेंडेंट पेज बना रखे हैं एआई बेस्ड, राइट। वहाँ पे किया क्या उन्होंने, एक निश को पकड़ लिया है, निश यानी कि कैटेगरी, टॉपिक को पकड़ लिया है। वो टॉपिक कोई भी हो सकता है, वो टॉपिक मूवीज हो सकता है, न्यूज़ हो सकता है, सॉफ्टवेयर हो सकता है, गेम हो सकता है, कार्स, बाइक्स, एनिमल्स, कुछ भी हो सकता है वो टॉपिक, राइट। और उसी टॉपिक के इर्द गिर्द, उसी टॉपिक से रिलेटेड नॉलेजेबल या फनी या एंटरटेनिंग कंटेंट आपको जो है इन इमेज जनरेटेड टूल्स से, इमेज जनरेटिंग टूल से जो है आपको जनरेट करना है। लाइक midjourney हो गया, इसके अलावा भी जो दूसरे मार्केट में अवेलेबल है, राइट। अब यहाँ पे सिंपल तरीका तो मैंने आपको बता दिया किस तरीके से किया जाता है। मैं आपको चलिए थोड़ा सा विजुअल्स आपको दिखाता हूँ, कुछ पेजेस आपको दिखाता हूँ कि वो किस तरीके से यहाँ पे चीज़ों को जनरेट कर रहे हैं, ग्रो कर रहे हैं अपने अकाउंट को एंड then उससे अर्न कर रहे हैं, राइट। डायरेक्टली चलते हैं हमारे अकाउंट्स पर, जो मैंने यहाँ पे कुछ निकाल के रखे हैं। यहाँ पे अगर मैं आपको दिखाने जाऊँ तो वीडियो दो घंटे की भी बना दूँ तो भी कम पड़ जाएंगे वो, राइट, क्योंकि अकाउंट्स इतने हैं सोशल मीडिया पे, लोगों ने डिफरेंट डिफरेंट कैटेगरीज के अंदर। जस्ट आपको क्या करना है, एक पर्टिकुलर निश पकड़ना है, जैसा कि मैंने बताया निश, टॉपिक या फिर कैटेगरी कुछ भी बोल सकते हैं उसे, एंड उस टॉपिक के ऊपर जो आपको है कंटेंट जनरेट करना। अब यहाँ पे सिंपली इन्होंने मेंशन कर दिया है कि a petrol head head having fun with AI, vision of an automotive fantasy world generated with Midjourney. अब कई बार क्या होता है ना कि यहाँ पे आइडेंटिफिकेशन का इश्यू हो जाता है, ठीक है। Instagram जो है कई बार जो ये ए आई जनरेटेड आईडीज़ होते हैं, अकाउंट्स होते हैं, उनको बैन कर देता है या सस्पेंड कर देता है कुछ दिनों के लिए, टेम्परेरीली बेसिस पे। वो क्यों? क्योंकि उनको लगता है कि आप किसी की पहचान को चुराने की कोशिश कर रहे हो या ऐसा कुछ कर रहे हो, राइट। तो उस केस में जो है आप यहाँ मेंशन कर सकते हैं कि ये ए आई अकाउंट है या ऐसा कुछ है। ये जस्ट मैंने आपको एक प्रो टिप दे दिया, अगर आप इस प्लान पे वर्क करने का सोचते हो एंड आपका अकाउंट ग्रो होता है एंड फ्यूचर में कहीं कभी अगर आपको ऐसा कोई इशू आता है तब जाके, राइट। यहाँ पे इन्होंने ये भी बता दिया कि मैं कौ, कौन से टूल से जो है यहाँ पे इमेजेस को जनरेट करता हूँ, तो आपको पता भी चल जाएगा कि midjourney की कैपेबिलिटीज़ क्या है। यहाँ पे पेट्रोल हेड का मतलब होता है बेसिकली जो बाइक्स एंड कार्स वगैरह में काफ़ी इंटरेस्टेड होता है, राइट। तो यहाँ देख सकते हैं इसने पूरा अकाउंट इसी गाड़ियों के इर्द गिर्द ही है जो है बिल्ड कर रखा है। यहाँ पे देख रहे हैं आप, एंड लाइक्स देख रहे हैं यहाँ पे 800 लाइक्स, इमेजेस के अंदर 800 लाइक्स जो है आना काफ़ी मुश्किल होता है, आम बात नहीं होती है, राइट। एंड अकाउंट उतना भी ज़्यादा ग्रो नहीं है, अराउंड तीस हज़ार फॉलोअर्स है, ठीक ठाक फॉलोअर्स हैं, ग्रो हो रहे हैं धीरे धीरे, ठीक है। एंड यहाँ पे देख सकते हैं दो हज़ार लाइक्स और भी है, कुछ कम है कुछ ज़्यादा है, तो ये डिपेंड करता है कौन सी इमेज ने किस तरीके से परफॉर्म किया। तो यहाँ पे सिंपली मैं आपको एक एग्जांपल दिखा रहा हूँ कि यहाँ पे किस तरीके से जो है आप डिफरेंट डिफरेंट अकाउंट्स बना सकते हैं, ठीक है। सजेस्ट यही करूँगा कि आप एक बार में एक ही अकाउंट में ध्यान दें, मतलब एक टॉपिक पे, एक निश में, एक पेज पे जो ध्यान दे, सो that कि आपको जब माइंड है आपका या एफर्ट्स है आपके ज़्यादा डाइवर्ट ना हो जाए, राइट। यहाँ पे एक देख सकते हैं आप, ये टोटली एआई जनरेटेड यहाँ पे मॉडल है, अराउंड तेरह सौ से ज़्यादा पोस्ट है और यहाँ पे फॉलोअर्स आप खुद देख सकते हैं 2.7 मिलियन फॉलोअर्स, राइट। यहाँ पे आप अगर रील्स वगैरह देखेंगे तो रील्स कुछ इस तरीके के आपको यहाँ दिखेंगे जो टोटली एआई जनरेटेड है, राइट। एंड ये थोड़ा सा एडवांस हो जाता है रील्स वगैरह। अगर मैं सिर्फ इमेजेस ही आपको दिखाऊं तो इमेजेस आप देख सकते हैं किस तरीके की यहाँ पे जनरेटेड है। क्वालिटी है इमेजेस में, नो डाउट क्वालिटी अच्छी खासी है, ठीक है। एंड यहाँ आपको देख सकते हैं किस तरीके से जो है ये सारी चीज़ें, राइट। एंड यहाँ इवन BMW यहाँ पे स्पॉन्सर है, राइट, देख रहे हो BMW के साथ जो है पोस्ट इन्होंने शेयर कर रखी है। तो खुद सोच सकते हो कि एक एआई जनरेटेड या एक रोबो का अकाउंट यहाँ पे इतना यूज़फुल हो गया, यहाँ पे इतना इम्पोर्टेंट हो गया कि BMW जो है उसके साथ पोस्ट कर रहा है, राइट। तो ये तो बहुत ज़्यादा बड़े लेवल की बात होगी, 2.7 मिलियन। मैं आपके जो एक्सपेक्टेशंस है उसको इस लेवल तक नहीं पहुँचाऊँगा एक ही बार में, क्योंकि अगर आप अचीव नहीं कर पाए उतनी जल्दी तो जो है आपका माइंड डाइवर्ट हो जाएगा या फिर आप डीमोटिवेट हो जाएंगे। तो फिलहाल के लिए टारगेट इतने रहने चाहिए, 10,000 फॉलोअर्स, 20,000 फॉलोअर्स जैसे ये अकाउंट है। और अगर आपके 10,000 रियल फॉलोअर्स भी है किसी एक टॉपिक किसी एक निश के अंदर, उनसे भी जो है आप स्टार्ट अर्निंग जो है स्टार्ट कर सकते हैं, राइट। बस डिपेंड ये करता है कि आपके जो फॉलोअर्स है वो रियल होने चाहिए, किसी एक पर्टिकुलर निश में होनी चाहिए, टॉपिक में होने चाहिए, और उसी टॉपिक से रिलेटेड जो है आप स्पॉन्सरशिप्स ले सकते हो। तो बेसिकली सोशल मीडिया पे अर्न करने का यही होता है। दिस इज़ नॉट यूट्यूब जहाँ पे आपको डायरेक्ट यूट्यूब से ही जो है एड्स इनकम मिलेगी, ठीक है। सोशल मीडिया पे आप सिंपल तरीका यही है, अकाउंट्स को ग्रो कीजिए, अच्छे खासे फॉलोअर्स को गेन कीजिए, एंड देन आपको जो है डिफरेंट डिफरेंट तरीके से आप स्पॉन्सर्ड पोस्ट कर सकते हैं, कोलैबोरेटिव पोस्ट कर सकते हैं, डिफरेंट बहुत सारे तरीके हैं अर्न करने के, राइट। तो यहाँ पे फ़ायदा क्या है एआई का कि आपको कंटेंट की कमी नहीं होगी, आपको घर के बाहर नहीं निकलना है कंटेंट को बनाने के लिए, आपको सिंपली कंप्यूटर के सामने, लैपटॉप के सामने बैठना है, अपने थिंकिंग को थोड़ा सा खुला छोड़ना है, दिमाग के घोड़े दौड़ाने हैं, एंड कुछ इस तरीके के पेजेस जो है आप कुछ ही दिनों के अंदर खड़ा कर देंगे, राइट। तो यहाँ पे भी आप देख सकते हैं एक ही टाइप की कैटेगरी को यूज़ किया गया है, एक ही टाइप की डिज़ाइनिंग को यहाँ पे जो है दर्शाया गया है। एंड मेरे को डिज़ाइनिंग्स का उतना अंदाज़ा नहीं है, बट स्टिल यहाँ पे जो बेसिकली निश है इनका, कोई आर्ट जो है इनका निश है, राइट। 17.2 के यहाँ पे एक और मैं आपको दिखाता हूँ, ये है आर्किटेक्चर या फिर आप इंटीरियर डिज़ाइनर, आप काइंड ऑफ कह, not not interior designer, sorry for that, architect की मैं यहाँ पे बात कर रहा था, नॉट इंटीरियर डिज़ाइनर। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं एक बेसिकली आर्किटेक्ट या आर्किटेक्चरल पेज है जहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट आर्किटेक्ट्स या डिफरेंट डिफरेंट बिल्डिंग डिज़ाइंस, और ये सारी एआई जनरेटेड आप खुद देख सकते हैं, ठीक है। अगर आप रेगुलर बेसिस पे midjourney को या कोई भी image generation AI content generation tool use करेंगे तो आप पता लगा पाएंगे, इतना आपको एक्सपीरियंस हो जाएगा कि हाँ कौन सा कंटेंट एआई जनरेटेड है और कौन सा नहीं। ये इमेजेस आप देख रहे हैं, ये सारी जो है एआई जनरेटेड ही है, एंड क्या क्वालिटी है इनकी, right. It's just depend on your prompt. अगर आपकी प्रॉम्प्टिंग अच्छी हो जाए तो आप भी आराम से इन्हें जनरेट कर सकते हैं। यहाँ पे you know even इन्होंने लिख भी दिया है, इन्होंने एक रील बनाया यहाँ पे midjourney वर्सेस डाली, राइट। तो यहाँ पे सेम प्रॉम्प्ट इन्होंने यूज़ किए होंगे, midjourney के अंदर ये आया, डाली के अंदर ये आया।
राइट। तो ये पूरा अकाउंट जो है सिर्फ एआई जनरेटेड कंटेंट से है और किस निश में है, जैसे कि मैंने बताया architecture. Around 17 K followers and good quality followers हैं ये, जैसा कि आपको पता है, ठीक है, रियल फॉलोअर्स। यहाँ पे एक और अकाउंट है द मॉन्स्टर लाइब्रेरी करके, अराउंड 25 के followers and it is based around library and इनका जो मेन कैरेक्टर है वो ये मॉन्स्टर ही है, right, as you can see here. उसी के इर्द गिर्द यहाँ पे इन्होंने अपनी वेबसाइट मेंशन कर रखी है। अगर आप इसे ओपन करेंगे तो यहाँ पे इस वेबसाइट कैटलॉग में एक बार चलते हैं, देखते हैं क्या बेच रहे हैं ये लोग। तो ये डायरेक्टली ये स्टफ एनिमल, ये जो टेडी काइंड ऑफ थिंग है, वो ये बेच रहे हैं डायरेक्ट सिक्स हंड्रेड रुपीज़ में। देख रहे हैं आप, सिंपल स्ट्रेट अवे बिजनेस। यहाँ पच्चीस हज़ार फॉलोअर है, ठीक है, उनसे स्पॉन्सरशिप वगैरह तो ठीक है, वो तो आपको मैंने बता दिया सिंपली, बट उसके अलावा इन्होंने सिंपल एक अपना जो है ई कॉमर्स वेबसाइट बनाई, नॉर्मल दो प्रोडक्ट्स इन्होंने लिस्ट करे एंड अच्छी खासी जो है इनको सेल्स आ रही होंगी, राइट। अगर ये अब ये यहाँ पे इनको रील्स नहीं है, अगर ये थोड़ा सा इसको अकाउंट को और थोड़ा सा पुश करे, एआई से जो वीडियोस जनरेट होते हैं वो थोड़े से दो चार क्रिएट करे सो that कि ये रील भी बना पाए, तो इनकी रीच और ज़्यादा बढ़ जाएगी एंड जो इनके सेल्स है स्काई रॉकेट हो जाएंगे, राइट। देखा आपने तो किस तरीके से जो है आप Instagram को अकाउंट बेसिकली एआई को यूज़ करके Instagram अकाउंट बना सकते हैं और उससे मल्टीपल वेज से जो है पैसे अर्न कर सकते हैं on a regular basis, right. इसमें जस्ट आपको सोचना है कि आपने किस तरीके का पेज बनाया है, उसके लिए किस तरीके का जो है अर्निंग सोर्स सबसे बेस्ट रहेगा, ठीक है। यहाँ पे जो पॉपुलर वंस है उसमें यही है, आप ई कॉमर्स या अपने जो है मर्चेंडाइज सेल कर सकते हैं। इसके अलावा स्पॉन्सरशिप्स मैंने बताया, इसके अलावा कोलैबोरेटिव कोलैब पोस्ट भी बहुत सारे करते हैं, ठीक है। आप कोई कोर्सेज सेल कर सकते हैं, आप कोई क्लासेस सेल कर सकते हैं, आप कोई बुक सेल कर सकते हैं, बहुत सारे मेथड है अर्न करने के। Just the thing is you need to gain the followers, right. And followers कैसे गेन करेंगे आप? अच्छा कंटेंट बना के यूजिंग एआई, राइट। तो चलिए, आई होप आपको एक और तरीका मिला कि किस तरीके से जो है आप अर्न कर सकते हैं यूजिंग midjourney जैसे टूल्स को, ठीक है। अगेन मैं एक चीज़ मेंशन करना चाहूँगा यहाँ पे, डिस्क्लेमर समझ सकते हैं आप इसको, कि पहले रिसर्च करें प्रॉपरली कि आप किस निश में वर्क करना चाह रहे हैं, उस निश के थोड़े से कंपेटिटर्स को देखें, ठीक है। निश, मैं बार बार निश कह रहा हूँ कि कैटेगरी या फिर टॉपिक, ठीक है। तो उस निश के कंपेटिटर्स को देखिए वो कैसा कर रहे हैं, उनकी क्या ग्रोथ है, ठीक है। उसके अलावा आप अपने जो टूल्स हैं उनको रेडी कर लीजिए कि आप एक बार टूल्स के अंदर जाके देख लीजिए कि जिस टाइप का कंटेंट जनरेट कर रहे हैं, करना चाह रहे हैं, क्या वो आप टूल्स के थ्रू कर पा रहे हैं, अपने प्रॉम्प्टिंग को उतना एक्यूरेट बना पा रहे हैं, वो सारी चीज़ें देखिए। अराउंड 10 से 20 जो है पोस्ट को एक ही बार में बैकअप करके रखिए, मतलब जनरेट करके रखिए, कैप्शंस रेडी करिए and start your posting, right. Page बनाने में आपको ज़्यादा से ज़्यादा 5 से 10 मिनट लगेंगे and done, right. Everyday basis पे पोस्ट कीजिए, रेगुलर बेसिस पे पोस्ट कीजिए।
एंड आपका अकाउंट जो है अच्छा खासा ग्रो हो जाएगा। यहाँ पे देख सकते हैं सिर्फ 400 पोस्ट है, ठीक है, 400 पोस्ट के अंदर इन्होंने 30,000 फॉलोअर्स यहाँ गेन कर लिए। इसी तरीके से आप भी जो है यहाँ पे थोड़ा सा और एडवांस एडवांसमेंट ऐड करें साथ ही साथ में, क्योंकि फ़ोटोज़ तो हैं, चलिए फ़ोटोज़ तो साथ में चल ही रही है, बट अगर आप फ़ोटोज़ के साथ साथ कुछ रील्स, क्योंकि आपको भी पता है कि ऐसे ये सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म जो है आजकल शॉर्ट फॉर्म कंटेंट को, जैसे कि रील्स, शॉर्ट्स, इनको बहुत ज़्यादा पुश कर रही है। अगर वो कंटेंट भी अगर आप साथ में बनाने लगे, जैसे यहाँ अगर 400 पोस्ट है, अगर इसमें सिर्फ 200 रील्स भी होती है, 200 छोड़िए आप सिर्फ 100 रील्स भी होती है और 300 इमेजेस होती, तो ये 27 के मैं गारंटी के साथ कह सकता हूँ कि ये 50,000 से ऊपर होता, राइट। बट ये अभी सिर्फ इमेजेस कर रहे हैं, तो डिपेंड करती है लोगों की स्ट्रैटेजी के ऊपर। मैंने आपको बता दिया किस तरीके से आप कर सकते हैं, ठीक है। एंड एक तरीका इवन midjourney के अंदर भी है, वीडियोस को बनाना, शॉर्ट फॉर्म वीडियोस को बनाना, 5 से 6 सेकंड की वो वीडियो बनती है एंड परफेक्ट है। जस्ट आपको तरीका आना चाहिए कि किस तरीके से आप उस फुटेज को जो है जनरेशन की वो पूरी फुटेज बना के देता है। मैंने पिछले वीडियोस में आपको बताया भी है। तो जनरेशन की जो जो पूरी फुटेज को बना के देता है उसे आप कैसे रील्स के अंदर यूज़ कर सकते हैं, ठीक है, ये आपके ऊपर है। अगर आप स्मार्टली उसे यूज़ कर पाएंगे तो डेफिनेटली आपका अकाउंट बहुत जल्दी ग्रो होगा और आपको कोई दूसरे टूल की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी एक्सेप्ट midjourney, ठीक है। तो चलिए जाइए आप अपनी रिसर्च शुरू कर सकते हैं। मैं इस वीडियो को यहीं पे करता हूँ एंड मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।